दोस्तों इस वीडियो में बताऊंगा किस तरीके से आप लोग मोबाइल से ए टू जेड Blogging कर सकते हैं, किस तरीके से पोस्ट लिख सकते हैं, सब कुछ बताने वाला हूं। तो वेबसाइट कैसे बनानी मोबाइल से वो तो मैं बताऊंगा ही दोस्तों, लेकिन मैं बता देता हूं कि मैं कैसे स्टार्ट किया था Blogging को। तो दोस्तों मैं भी ऐसे ही सुना था कि यार Blogging से ऐसे कमाए वैसे कमाए, लेकिन मुझे कुछ भी लिखने आता नहीं था, क्योंकि मैं दोस्तों उस समय थोड़ा सा स्टडी कर रहा था। तो मुझे मैं तो वेबसाइट किसी और से बनवा लिया, मतलब कि बोला कि यार भाई मेरी वेबसाइट बना दो, क्योंकि मुझे कुछ भी आइडियाज़ नहीं था उस समय। और उसको मैं पैसा भी दे दिया अच्छा खासा अमाउंट यार कि वेबसाइट बनाने का। लेकिन दोस्तों आपको मैं बताऊंगा किस तरीके से बनाना है। अच्छा, बनवाने के पश्चात मैंने सोचा कि अब कि लिखूंगा तो लिखूंगा क्या, तो उस समय मुझे कुछ ही समझ नहीं आ रहा था। तो मैं उस समय कुमार गौरव सर की मतलब वीडियोज़ देखता था, मतलब कि पढ़ता था। तो क्या क्या किया कि तीन दिन में, तीन चार दिन में कम से कम उनके जीवन परिचय लिखने का शुरुआत किया। तीन चार दिन में मैं एक जीवन परिचय, वो भी मैं कापी पे लिखा। कापी पे लिखने के पश्चात यार क्या किया कि फिर अब मुझे टाइपिंग करना हो गया। तो मैं टाइपिंग करते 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 भाई साहब छः सात दिन लग गया एक आर्टिकल को लिखने में। और बहुत लंबा नहीं था, बहुत छोटा था, लेकिन यार इतना ज़्यादा प्रॉब्लम, इतना ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी यार कि कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। कह सकते कि एक आर्टिकल लिखने मुझे आठ से दस दिन लग गए थे। लेकिन दोस्तों मैं बताऊँगा किस तरीके से आपको लिखना है, जो कि बहुत ही आसानी से आप लोग लिख सकते हैं। तो और इससे भी आपको पता चल जाएगा दोस्तों कि उस समय मेरी लेवल क्या थी, यानी किस लेवल का मैं बंदा था और कैसे कैसे क्या कर रहा था। आप तो मेरे से बहुत ही अच्छे, कई गुना अच्छे होंगे, तो आप तो बहुत ही अच्छे तरीके से कर लेंगे। तो मैं इतना नीचे से यार उठ करके मैं इतना अच्छा खासा Blogging इस समय कर पा रहा हूँ। हालांकि दोस्तों अभी मैं कुछ भी नहीं कर पा रहा हूँ यार। मैं, मैं कभी सोचता था यार कि महीने का यानी हंड्रेड डॉलर यानी आठ हज़ार रुपये हो जाएंगे तो बहुत बड़ी बात है यार मेरे लिए। लेकिन आज दोस्तों मैं हंड्रेड का डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ डॉलर डेली का डेली अर्न कर रहा हूँ दोस्तों, जो कि मैं एक वेबसाइट का मैं आपको लाइव प्रूफ हमेशा दिखाता रहता हूँ। तो दोस्तों कुछ भी असंभव नहीं दोस्तों, आप भी एकदम संभव हो जाएगा दोस्तों। बस दोस्तों अपने दिल पर हाथ रख करके अपने आप को एक प्रॉमिस कर लेना, मुझे Blogging सीखनी, मुझे अच्छे तरीके से करनी है। और दोस्तों मेरी रेगुलर वीडियोस देखते रहेंगे तो हंड्रेड परसेंटेज आप Blogging को सीख जाएंगे। और जो मैं करता हूँ वो आपको मैं धीरे धीरे करके बता दूंगा। और ऐसा बात नहीं दोस्तों कि गागा मतलब कि है क्या कि एक ही वीडियो में सब कुछ नहीं बताया जा सकता, तो आपको धीरे धीरे करके सभी प्रोसेस को सीखना होगा और जानना होगा। तो दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि वेबसाइट हम कैसे बनाएंगे मोबाइल पर। तो दोस्तों आज के समय में दो ही रास्ता है वेबसाइट बनाने के लिए, एक है दोस्तों ब्लॉगर पर और एक है दोस्तों वर्डप्रेस पर। दोस्तों ब्लॉगर दोस्तों ब्लॉगर पर फ्री में बनता है, लेकिन वर्डप्रेस पर आपको उसके लिए होस्टिंग चाहिए। आप पूछेंगे कि होस्टिंग क्या होती है, तो होस्टिंग दोस्तों ऐसा ही समझिएगा कि एक प्रकार का सर्वर है जो कि आज के समय में इंटरनेट की दुनिया में आपके लिए एक जगह क्रिएट कर देता है। बस इतना ही समझिएगा कि आप जो भी कंटेंट को डालेंगे आपकी होस्टिंग पर रहेगा और उसी होस्टिंग के जरिए दोस्तों गूगल पर जो भी लोग सर्च करेंगे तो आपकी वेबसाइट आएगी और उसी जगह से आपकी वेबसाइट को लोग एक्सेस करेंगे। तो आपको क्लियर हो गया होगा दोस्तों कि आपको या तो ब्लॉगर पर कर सकते हैं या तो दोस्तों वर्डप्रेस पर कर सकते हैं। दोस्तों अब दोनों में डिफरेंस क्या होता है दोस्तों, तो मैं एक ही शब्द, दो शब्दों में बता देना चाहता हूँ दोस्तों कि यदि आप लोग मतलब कि ऐसा समझिएगा दोस्तों कि आप लोग यदि अच्छे तरीके से Blogging करना चाहते हैं तो आप लोग कोई भी होस्टिंग की तरफ जा सकते हैं दोस्तों।
और यदि आप लोग सोचते हैं दोस्तों बस ऐसे ही आएंगे टाइम पास करेंगे, तो आप ब्लॉगर की तरफ जा रहे हैं, जा सकते हैं दोस्तों। आप सोचेंगे ये क्या बता रहे हैं दोस्तों, रियलिटी आज के समय में दोस्तों, आज रियलिटी यही है दोस्तों। मैं आपका दिल बहलाने के लिए ये नहीं कह दूंगा कि तुम ब्लॉगर पर करो फ्री में हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, वो ऐसे हो जाएगा, लेकिन दोस्तों ऐसा आज के समय में पॉसिबल नहीं, क्योंकि आज का 2023-24 का समय आ चुका है और वो 2010 उसमें 11 और में दोस्तों ब्लॉगर पर लोग करते थे। आज के भी समय में लोग करते हैं ब्लॉगर पर, लेकिन आज के समय में रियलिटी बोल रहा हूँ दोस्तों, उनको रिजल्ट ना के बराबर मिलता है। बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्क करना पड़ेगा, वहाँ पर गूगल रैंक ही नहीं कर पाता है, यानी रैंकिंग करने में आपको बहुत ही ज़्यादा पसीने छूट पाएंगे, छूट जाएंगे। इसलिए मैं आपको हमेशा रिकमेंड करता हूँ दोस्तों, आप होस्टिंग की तरफ जाइए, वर्डप्रेस की तरफ जाइए, तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। तो दोस्तों आज आपको यही बताऊंगा किस तरीके से आप लोग वर्डप्रेस पर एक अच्छी खासी वेबसाइट को बना सकते हैं।
लेकिन
दोस्तों आप ये ना सोचें कि मैं होस्टिंग को प्रमोट करने के लिए मैं होस्टिंग को रिकमेंड कर रहा हूँ, मैं आपको ब्लॉगर पर भी सिखा दूंगा दोस्तों, लेकिन मैं दिल से बोल रहा हूँ दोस्तों, वहाँ पर आपको जो रिजल्ट मिलते मिलते आपको 2-3 साल लग जाएंगे, लेकिन वही रिजल्ट आपको यहाँ पर 3 से 4 महीने लग जाएंगे, क्योंकि जो लोग नए होंगे उनको कुछ भी नहीं मालूम होता है कि कैसे एसईओ करना है, क्या करना है। इसी कारण से मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि आप लोग होस्टिंग की तरफ जाएंगे तो ज़्यादा प्रेफरेंस होगा। हालांकि दोस्तों यहाँ पर होस्टिंग कुछ पैसे लगता है होस्टिंग खरीदने के लिए, लेकिन शुरुआत में लगेगा कि अरे यार मुझे इतना इन्वेस्ट करेंगे क्या सफलता मिलेगी क्या नहीं सफलता मिलेगी। दोस्तों मैं हमको 100% गारंटी देता हूँ दोस्तों, यदि आप दिल से कार्य करेंगे, यदि आपको सच में आप दोस्तों एक हार्ड वर्कर होंगे, यानी कहने में दिल लगाकर काम करेंगे, तो आपको 100% यहाँ पर सक्सेस मिलेगी। मुझे मिला है दोस्तों, तो मैं आपको भी कह सकता हूँ कि आपको भी मिलेगी। मैं लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं कर सकता कि यार आपको मिलेगी ही मिलेगी, क्योंकि दोस्तों कुछ लोग बहुत ही ज़्यादा कामचोर होते हैं, 2-4-10 दिन काम करते हैं और बोलते हैं कि नहीं यार मुझे मेरा रैंक नहीं हो रहा है। ऐसा नहीं होता दोस्तों, यहाँ पर कई रातों बितानी पड़ती, कई रातें बितानी पड़ती है यार, सोच सोच करके, लिख लिख करके, आर्टिकल पढ़ पढ़ करके कि मेरा आर्टिकल कब रैंक करेगा, कब रैंक करेगा। और 2-3 महीने में, 4 महीने में धीरे धीरे करके आर्टिकल रैंक होने लगती है और धीरे धीरे पैसा आना स्टार्ट हो जाता है।
यदि दोस्तों
दोस्तों आपको भी अच्छी लाइफ स्टाइल जीना है और आप लोग भी अच्छे blogging करके अच्छे खासे पैसे कमाना है, आपको भी लग्जरियस लाइफ स्टाइल, अपने मनपसंद का कोई भी गाड़ी हो, चाहे घर हो, चाहे कुछ भी खरीदना हो, तो दोस्तों आप लोग blogging को कर सकते हैं यार। यहाँ से आप 2 से 3 लाख रुपये बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं, जो कि मैं आपको प्रूफ दिखाया हूँ कि आप भी ऐसी तरीके से blogging कर सकते हैं दोस्तों। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर यदि आप 15,000 के रुपये के लिए मरते रह जाएंगे दोस्तों, यदि आप कोई सी भी कंपनी में काम करेंगे या कहीं पे काम करेंगे तो वहाँ पर कितना काम मिलेगा, बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करेंगे। हार्ड वर्क करने के पश्चात दोस्तों आपको मुश्किल से बहुत ज़्यादा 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 दोस्तों 15,000 रुपये मिलेगा। और यहाँ पर दोस्तों अपने मोबाइल से, अपने लैपटॉप से आप बहुत ही अच्छे खासे कर सकते हैं blogging को। मैं भी अपनी जर्नी को मोबाइल से ही स्टार्ट किया था और आज मोबाइल से ही स्टार्ट करते करते आप लोग देख ही सकते हैं दोस्तों क्या रिजल्ट हो गया, 2.5-3 लाख 4 लाख, आप लोग समझ सकते हैं दोस्तों। आप भी ऐसे ही कर सकते हैं दोस्तों। बस दोस्तों अपने आप में हौसला बनाए रखना कि मैं एक दिन करूंगा, जो मैं डॉलर दिखा रहा हूँ आप भी अपने मोबाइल में देखेंगे। बस दोस्तों सपना देखिएगा, ये सपना हकीकत होगा। बस हकीकत बदलने के लिए दोस्तों कुछ मेहनत तो करना पड़ेगा और मेहनत आपसे मैं करवा कर रहूँगा।
बस दोस्तों आप लोग ध्यानपूर्वक जो मैं गाइड करता रहता हूँ हमेशा उसे फॉलो करते रहिएगा। मैं दोस्तों मैं बता रहा हूँ कि आप भी ऐसा करेंगे, क्योंकि मैं कर सकता हूँ तो आप भी कर सकते हैं। मैं बार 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 यही कहता हूँ कि मैं कर सकता हूँ, क्योंकि मुझे यार कुछ भी नहीं मालूम था, कुछ भी नहीं मालूम था। सभी लोग को तो बहुत कुछ मालूम रहता है, तो मुझे कुछ भी ए टू जेड, जो कि मुझे इंग्लिश भी नहीं पढ़ने आती कि क्या कैसे होता है यार, तो मैं कर सकता हूँ दोस्तों, तो आप भी कर सकते हैं दोस्तों। बस ये उम्मीद लगा कर रखना है दोस्तों कि मुझे करना है, एक दिन न एक दिन मैं सफल होऊंगा यार। सबको लगता है कि मैं blogging ऐसे होगा वैसे होगा, लेकिन दोस्तों अपने मन में हौसला बना कर रखना कि मुझे करना है तो करना है। बस यही सपना देखना दोस्तों कि मुझे करना है। बस मेरा एक ही रिकमेंड रहेगा कि आपको करना है, ये करना है। दोस्तों अभी तक आप ये डिसीजन दोस्तों अभी तक आप ये डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं कि हमें किस टॉपिक पर Blog बनाना चाहिए। तो दोस्तों अभी तक आप किस टाइप की वीडियोस देखते थे, सेम उसी टॉपिक पर आपको वीडियो दोस्तों अभी तक आप ये डिसीजन नहीं ले पाए कि हमें किस टॉपिक पर Blog बनाना चाहिए। तो मेरा रिकमेंडेशन रहेगा दोस्तों कि आप किस में, एक आपका किस में इंटरेस्ट है, आप अभी प्रेजेंट टाइम में दोस्तों अभी तक आप ये डिसीजन नहीं ले पाए कि हमें किस टॉपिक पर Blog बनाना चाहिए। तो मेरा दोस्तों यही रिकमेंडेशन रहेगा कि आपका किस में इंटरेस्ट है दोस्तों, जिसमें इंटरेस्ट है उसी में आपको Blog बनाना चाहिए। जैसे दोस्तों यदि आप लोग अभी आप, मतलब कि एजुकेशन करते हैं यानी पढ़ाई लिखाई करते हैं तो आपको educational WebSite बनाना बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। जैसे कि educational WebSite में कि पीडीएफ की साइट बना सकते हैं, या तो साइट बना पीडीएफ की साइट बहुत ही अच्छे तरीके ग्रोथ हो जाती है, और जीके साइट जीके जीएस की साइट बना सकते हैं, या तो अदर टाइप के educational कंटेंट को डाल करके बहुत ही अच्छे तरीके से मोनिटाइज करके अच्छी खासी इनकम को जनरेट कर सकते हैं। या तो दोस्तों यदि आप लोग एंटरटेनमेंट के हमेशा वीडियोस देखते होंगे तो आज जाहिर सी बात है कि आपका हमेशा इंटरेस्ट एंटरटेनमेंट में होगा कि कौन सी बॉलीवुड सेलिब्रिटी क्या हुए, कैसे हुए, क्या नहीं हुए, तो आपको उस टाइप के कंटेंट बनाना पड़ेगा। यदि आप लोग टेक्नोलॉजी की वीडियोस देखते हैं तो जाहिर सी बात है कि आपको टेक्नोलॉजी Blog बनाना चाहिए। यदि आप मोबाइल से गैजेट से रिलेटेड देखते हैं तो उस टाइप के, यानी कहने का मतलब कि आपका जिसमें इंटरेस्ट है उसी में आपको Blog बनाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर लंबे समय तक खेल चलता है तो लंबे समय के लिए आपका इंटरेस्ट होना बेहद ही जरूरी होता है। लेकिन दोस्तों फिर भी डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं कि हमें किस टॉपिक पर Blog बनाना चाहिए, एकदम अभी आप शुरुआत कर रहे हैं तो दोस्तों मेरा यही रिकमेंडेशन रहेगा, क्योंकि होता है कि जब शुरुआत करता है कोई भी बंदा तो उसे ये नहीं समझ आता है कि मैं लिखूंगा तो लिखूंगा क्या। तो मैं मैं आखिरकार मैं दोस्तों बता रहा हूँ कि आप एक WebSite बनाइए, पहला स्टेप तो ये कंप्लीट करिए, फिर दोस्तों आप लोग को जो मनमानी पोस्ट आ रहा है उसे लिखिए। दो चार दस आर्टिकल लिखते लिखते आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा कि मैं इस टाइप के कंटेंट लिख रहा हूँ, इस टाइप वाला पोस्ट लिख रहा हूँ तो मेरा इंटरेस्ट ज़्यादा आ रहा है। सेम टू सेम उसी टाइप के आप लोग आर्टिकल लिखने लगेंगे। क्योंकि मेरा भी शुरुआत में दोस्तों मुझे कुछ भी नहीं समझ आता तो मैं लिखूंगा क्या लिखूंगा, धीरे धीरे दोस्तों मैं ऐसे ही मनमानी कहीं से देखता था, पढ़ता था, उसे छाप देता था। वैसे ऐसे करते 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 धीरे धीरे दोस्तों मेरा एक ही फील्ड में इंटरेस्ट बन गया और उसी फील्ड में मैं लिखने लगा। शुरुआत में दोस्तों मैं बता दूँ, शुरुआत में दोस्तों ये नहीं समझ आता कि मुझे लिखना क्या है। तो दोस्तों आपको पहला स्टेप ऐसे ही उठाना है कि जो भी कुछ भी नहीं समझ आ रहा है, जो भी आ रहा है, आपने जाइए पोस्ट सेक्शन में, वहाँ पर कुछ ना कुछ लिखिए। धीरे धीरे लिखते लिखते दोस्तों आपका एक्सपीरियंस बन जाएगा, तो वहाँ से आप लोग लिखने लगेंगे और धीरे धीरे दोस्तों एक दिन आप बहुत ही अच्छे खासे माहिर खिलाड़ी बन जाएंगे और अच्छे खासे एक कंटेंट राइटर बन जाएंगे। तो वीडियो आगे बढ़ाने से पहले मैं बताना चाहता हूँ कि जो लोग नए आए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करिएगा और हाँ दोस्तों एक comment करना ना भूलिएगा कि आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है, और हमारे इंस्टाग्राम को भी फॉलो करिएगा और वहाँ पर मैं हमेशा अर्निंग प्रूफ शेयर करता रहता हूँ, जिससे आप लोग देख करके हमेशा मोटिवेट रहेंगे और कार्य करने के लिए हमेशा तत्पर रहेंगे।
तो दोस्तों लेकर आपको चलता हूं कि मोबाइल पर किस तरीके से आप लोग वेबसाइट को अच्छे तरीके से क्रिएट कर सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों वेबसाइट क्रिएट करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा आ, कि एक होस्टिंग को परचेस करने पड़ेगा, जो कि मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूं कि कैसे होस्टिंग को परचेस करेंगे। लेकिन मैं दोस्तों एक बार कहना चाहता हूं कि यदि जो भी होस्टिंग परचेस करेंगे तो मेरे comment बॉक्स में एक होस्टिंग का लिंक दिया होगा, उसी होस्टिंग लिंक से आप लोग परचेस करेंगे तो वहाँ पर मेरे को कुछ ना कुछ यहाँ पर अफिलिएट, मेरा अफिलिएट लिंक है तो मेरे को यहाँ पर कुछ ना कुछ बेनिफिट होगा। हालांकि दोस्तों बेनिफिट होगा तो मैं आपको पूरा सपोर्ट करने का प्रयास करूंगा। जैसे कि दोस्तों यदि आपको कॉल सपोर्ट पर बात करनी हो तो वहाँ पर भी मैं बात करूंगा, या तो दोस्तों हो सकता है कि दोस्तों कि आपको कोई भी थीम, प्लगइन सब कुछ ए टू जेड आपको देने वाला हूँ, और आपको चाहे जहाँ भी वेबसाइट यदि बनाने में प्रॉब्लम आएगी तब पर भी दोस्तों मैं आपका वेबसाइट को क्रिएट कर दूंगा। इसके लिए दोस्तों आपको करना पर क्या पड़ेगा, जो मेरा यहाँ पर व्हाट्सअप नंबर है इस पर आप लोग मेरे को ऑडियो कॉल कर सकते हैं दोस्तों कि मेरी वेबसाइट नहीं बन रही, या तो दोस्तों किसी को एकदम न्यू वेबसाइट ही बनवानी है तो मेरे जो वहाँ पर व्हाट्सअप नंबर इस पर एक बार ज़रूर से ज़रूर बात कर लीजिएगा, मैं आपकी पूरी पूरी हेल्प करूँगा। तो चलिए दोस्तों मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर ले चलता और वहीं आपको सब कुछ सिखाता हूँ।
दोस्तों डोमेन और होस्टिंग लेने के लिए सबसे पहले करेंगे क्या, यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है डोमेन और होस्टिंग, उसके नीचे एक होस्टिंग करके एक लिंक है, उसी लिंक पर आप लोग क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो आप लोग इस पेज पर ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पर आने के पश्चात में आपको यहाँ पर एक क्लेम डील का ऑप्शन दिखाई देगा, इसी पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर ये ऑटोमेटिक स्क्रॉल करके आ जाएगा, या तो आप डायरेक्ट स्क्रॉल करके यहाँ पर भी आ सकते हैं। आने के पश्चात यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि एक सौ उनचास रुपया पर मंथ अभी यहाँ पर मैं डिस्काउंट कर दूंगा। यहाँ पर देखेंगे अभी से 73% डिस्काउंटेड चल रहा है। यह होस्टिंग लेने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, लेकिन इस होस्टिंग के बारे में थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर देखेंगे तो इसमें अनलिमिटेड ट्रैफिक, यानी चाहे जितना भी ट्रैफिक रहे उसकी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। और एक बार होस्टिंग ले लेंगे तो इसमें आप 100 वेबसाइट बना लेंगे, तो उसमें आप लोग सिर्फ डोमेन को ख़रीदना होगा जो कि 200-300 के में मिल जाएगा। लेकिन एक ही बार होस्टिंग ले लेंगे तो इसमें आप 100 वेबसाइट बना लेंगे और 100 जी बी स्टोरेज मिलेगा। और यहाँ पर फ्री बैक, फ्री वीकली बैकअप मिलेगा और यहाँ पर जो चौबीसों घंटा और सेवन दिन तक आपको कस्टमर सपोर्ट यानी फुल सपोर्ट यहाँ से आपको मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको करना है कि जो यहाँ पर ऐड टू कार्ट बटन दिखाई देगा इसी पर आपको क्लिक कर देंगे। जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक या रिडायरेक्ट कर देगा। जैसे मैं बता रहा हूँ आप एकदम सेम टू सेम हूबहू हमारे स्टेप्स को फॉलो करेंगे। यहाँ पर आने के पश्चात में यहाँ पर जो दिखाई देगा, यहाँ पर आने के पश्चात में यदि आप लोग जो होस्टिंग ले रहे हैं, यदि आपको 30 दिन के अंदर रिफंड करना है तो आप लोग 30 दिन के अंदर मनी बैक गारंटी आप लोग रिफंड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग ले रहे हैं होस्टिंग तो आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पर आप लोग एक मंथ के लिए भी सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन एक मंथ के लिए कभी भी मत सेलेक्ट करिएगा, यहाँ पर कोई भी आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। आपको यहाँ पर रिकमेंड करना है कितना में आपको 12 महीने, कम से कम 12 महीने के लिए सेलेक्ट करना है। हालांकि दोस्तों जो कि 1 ईयर के लिए आपको एक फ्री में डोमेन इसके साथ मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग इसी को सेलेक्ट करेंगे। हालांकि आपके पास यदि चाहते हैं थोड़ा सा और लॉन्ग टर्म के लिए तो 24 मंथ के लिए भी आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं या तो 48 मंथ के लिए। तो मैं यहाँ पर आपको 12 मंथ के लिए ही रिकमेंड करूँगा, तो आपको 12 मंथ के लिए आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो सेलेक्ट करने के लिए इसी पर आपको क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको फ्री एक डोमेन नेम भी मिल जाएगा। दोस्तों सेलेक्ट करने के पश्चात में थोड़ा सा इसे आप लोग स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के पश्चात में आपको दिखाई देगा एक गूगल का, जो कि आपको साइन इन करना है यानी लॉगिन करना है, अपने गूगल के साथ कनेक्ट करना है। तो आप लोग यहाँ पर गूगल वाले बटन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों Gmail अकाउंट सेलेक्ट करने के पश्चात आप लोग यहाँ पर आ जाएंगे। आने के पश्चात दोस्तों आप लोग यहाँ पर दिखाई देगा, पुनः आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना है। नीचे दोस्तों सेलेक्ट करके आएंगे तो यहाँ पर अपना पेमेंट मेथड को सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि आप लोग इसमें से कोई भी पेमेंट मेथड को सेलेक्ट कर सकते हैं, चाहे पेटीएम से कर सकते हैं, चाहे नेट बैंकिंग से। दोस्तों यहाँ पर मैं चुन लेता हूँ पेटीएम, आप इसमें से कोई भी चुन सकते हैं। तो लेकिन दोस्तों यहाँ पर जब फाइनल पेमेंट में देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि तैंतीस सौ चौरासी रुपया दिखाई दे रहा है टोटल अमाउंट। तो ये आपको यहाँ पर करना क्या पड़ेगा, यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है हैव अ कूपन कोड, यहाँ पर आप लोगों को क्लिक करेंगे। मैं आपको जो कूपन कोड बता रहा हूँ दोस्तों, आप लोगों को उसी कूपन कोड को यहाँ पर अप्लाई करना है। कूपन कोड क्या है दोस्तों कि यहाँ पर ए कैप सभी ध्यान से देखिएगा, सभी कैपिटल में है, A L E X L X C G C G, यानी यहाँ पर जो कूपन कोड दिखाई दे रहा है इसी को आपको करना है क्या, डाल लेना है एल एक्स सी जी। ध्यान से देख लीजिएगा, मीनिंग अच्छे से ध्यान से देख लीजिएगा, एल एक्स सी जी। हालांकि मैं दोस्तों मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसे लिख दूंगा, आप लोग उसे देख लेंगे। देखने के पश्चात दोस्तों यहाँ पर अप्लाई वाले बटन पर क्लिक करना है। देखेंगे अभी देखेंगे तैंतीस सौ चौरासी रुपया है यहाँ पर दिखाई दे रहा है, लेकिन अप्लाई वाले बटन पर क्लिक करने के पश्चात में आपको डिस्काउंट ऑलरेडी मिल जाएगा। देखिए मैं यहाँ पर अप्लाई वाले बटन पर क्लिक करता हूँ तो दोस्तों देख सकते हैं कि अभी कितना प्राइस था, तैंतीस सौ रुपया समथिंग था, कुछ तैंतीस सौ रुपया प्लस था, लेकिन अभी देख सकते हैं कि यहाँ पर कितना पड़ रहा है, आपको तीन हज़ार रुपया पड़ रहा है, यानी तीन हज़ार पैंतालीस रुपया पड़ रहा है। तो आप लोगों को यहाँ पर कूपन कोड ऑलरेडी आपको डाल लेंगे तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा डिस्काउंटेड मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग कूपन कोड को ज़रूर से ज़रूर डालें। यहाँ पर आप सबमिट सिक्योर पेमेंट पर क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा, लेने के पश्चात में आपको अगेन नीचे स्क्रॉल करके क्लिक करना है। तो यहाँ पर कंटिन्यू विथ your purchase, फिर नीचे दिखाएगा कंटिन्यू विथ पेटीएम का बटन, उसी बटन पर क्लिक करेंगे।
दोस्तों यह ऑटोमेटिक आपके पेटीएम में रिडायरेक्ट कर देगा। रिडायरेक्ट करने के पश्चात में यहाँ पर पे वाले पर आप लोग क्लिक करेंगे।
जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे तो यहाँ ऑटोमेटिक आपके पेटीएम अकाउंट में रिडायरेक्ट कर देगा।
देख सकते हैं तीन हज़ार पैंतालीस रुपये आपको पेमेंट करना है। यहाँ वाले बटन पर क्लिक करेंगे। हो सकता है कि यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है या मेरा स्क्रीन रिकॉर्ड ना करे पेटीएम, इस कारण से मैंने मोबाइल से रिकॉर्ड कर लिया हूँ। यहाँ पर अपना जो भी कोड होगा उसे आप लोग डाल देंगे। डालने के पश्चात दोस्तों यहाँ पर पेमेंट ऑटोमेटिक हो जाएगा। देख सकते हैं दोस्तों यह पेटीएम हो, पेमेंट हो चुका है। कंटिन्यू विथ ऑटोमेटिक दोस्तों आपकी पुनः ब्राउज़र पर ही रिडायरेक्ट कर दिया। तो वहाँ से सेलेक्ट करने के पश्चात ऑटोमेटिक पेमेंट पर चला गया था, लेकिन पुनः फिर आपको ऑटोमेटिक मतलब ब्राउज़र में ही रिडायरेक्ट कर रहा है। तो आपको कुछ भी नहीं यहाँ पर आपको करना है, आपको बस इसे देखते ही रहना है। अच्छा दोस्तों कभी-कभी आप में जब वहाँ पेटीएम में सेलेक्ट करेंगे तो पाँच हज़ार दिखाई देगा, लेकिन दोस्तों वहाँ पर पाँच हज़ार कटेगा नहीं, आपको कटेगा तीन ही हज़ार। तो वहाँ पर आप लोगों को टेंशन लेने वाली कोई भी बात नहीं है।
दोस्तों यहाँ पर आ जाएंगे, ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट कर देगा। आने के पश्चात दोस्तों यहाँ पर दिखाई देगा, यहाँ पर एक दिखाई देगा बटन क्लेम और डोमेन, यानी आपको एक फ्री में यह डोमेन देगा, यानी आपको डोमेन खरीदने की आवश्यकता नहीं। आप जब होस्टिंग लेंगे तीन हज़ार रुपए की तो आपको यहाँ पर एक डोमेन भी मिल जाएगा। तो आप लोगों को करना क्या, क्लेम और डोमेन वाले बटन पर क्लिक करेंगे।
दोस्तों अब आपको लेकर मैं चलता हूँ अपने मोबाइल के स्क्रीन पर और उसी जगह बताता हूँ कि कैसे करना है। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर आ गए और यहाँ पर क्लेम और डोमेन, यानी एक डोमेन आपको फ्री में मिलना है जिसे आप लोगों को क्लेम कर लेना है।
जो भी दोस्तों डोमेन नेम लेना होगा यहाँ पर आप लोग डोमेन नेम को एंटर कर देंगे। तो मैं यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर लेने वाला हूँ कौन सा डोमेन, यहाँ पर देख सकते हैं फैक्ट शुभम, यानी हालांकि यार दोस्तों मेरे क्लाइंट का है तो मैं इस कारण से यहाँ पर वो उन्होंने बताया कि मेरा डोमेन नेम यही रहना चाहिए, तो मैं यहाँ पर इन्हीं के नाम से ले रहा हूँ फैक्ट शुभम, जो कि उन्होंने डोमेन नेम बताया कि मेरा इसी नाम से डोमेन नेम होना चाहिए।
तो क्लेम डोमेन वाले पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही दोस्तों यह कुछ प्रोसेसिंग लेगा।
यहाँ पर आने के पश्चात दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाई देगा, यहाँ पर देखेंगे ऑटोमेटिक सेलेक्ट आएगा डॉट को डॉट इन।
लेने के पश्चात में यहाँ पर जो है अपना डोमेन नेम को डाल देंगे।
तो आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पर जो थ्री डॉट दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करेंगे। जैसे इसको क्लिक करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर बहुत ढेर सारे एक्सटेंशन दिखाई देंगे।
तो यहाँ पर मैं अपने डोमेन नेम को डाल देता हूँ, H T T P S के साथ नहीं डालना है।
तो आपको यहाँ पर लेना है कौन सा डॉट कॉम, यहाँ पर या तो ऐसे भी सर्च कर सकते हैं डॉट कॉम डाल देंगे।
और <clears throat> नीचे आपको डॉट को डॉट इन है, यहाँ पर डोमेन नेम मैंने डाल दिया फैक्ट शुभम और यहाँ पर डॉट को डॉट इन है।
डॉट कॉम डालेंगे तो यहाँ पर बहुत ढेर सारे नीचे सेलेक्ट करने के लिए आ जाएंगे, तो यहाँ पर आपको डॉट कॉम वाले पर सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के पश्चात सेलेक्ट करने के बाद आप लोगों को करेंगे क्या, अच्छा दोस्तों ध्यान दीजिएगा यहाँ पर आपको डॉट कॉम डालना नहीं है ऑलरेडी, यहाँ पर आपको ऐसे ही लिखना है, ठीक ना, क्योंकि यहाँ पर आपको जो दिखाई देगा यहाँ पर आपको डॉट कॉम डालना है।
अपना चाहे जो भी डोमेन नेम लेना चाहते हैं उसे ले सकते हैं।
यहाँ पर डालने के पश्चात में नीचे दिखाई देगा एक चेक अवेलेबिलिटी, इसी वाले पर आपको क्लिक करेंगे।
यहाँ पर डॉट कॉम को सेलेक्ट कर लेंगे जैसे दोस्तों, या तो यहाँ पर टाइप ही कर सकते हैं dot com dot com type करेंगे तो यहाँ पर इसे सेलेक्ट कर लेंगे।
देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर डोमेन अवेलेबल है। यदि आप लोगों को डोमेन नेम अवेलेबल नहीं शो करता है तो आप लोग दूसरा डोमेन नेम सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर आप लोग क्लेम डोमेन वाले बटन पर क्लिक करेंगे।
लेकिन दोस्तों मेरे से थोड़ा सा मिस्टेक हो रही है, ऊपर मैंने डॉट कॉम डाल लिया, वहाँ पर डॉट कॉम नहीं डालना है। तो यानी आप लोग देख सकते हैं कि ऊपर अपना जो भी डोमेन नेम है उसे डालना है।
क्लेम और डोमेन करने के पश्चात में आपको यहाँ पर पूछेगा आपका जो डोमेन नेम है उसके लिए आपको कुछ यहाँ पर डिटेल्स पूछेगा।
फिर यहाँ पर नीचे चेक वाले क्लिक करेंगे, फिर आपको यहाँ पर डोमेन अवेलेबल है या तो आप में भी यदि अवेलेबल होगा तो क्लेम डोमेन कर लेना है, यदि अवेलेबल नहीं होगा तो दूसरा सेलेक्ट कर सकते हैं।
जैसे कि यहाँ पर आपको पूछेगा आप किस कंट्री में, तो यहाँ पर अपना चूज कंट्री यानी आप जिस भी कंट्री में उसको सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर इंडिया तो यहाँ पर इंडिया टाइप करेंगे, या तो ऐसे भी आप जा सकते हैं कि इंडिया लिखा होगा आई से होगा ना, ए जी एच I, यहाँ पर इंडिया इंडिया को सेलेक्ट कर लेंगे।
यहाँ पर यह थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा। लेने के पश्चात में दोस्तों यहाँ पर <clears throat> कुछ आपसे डिटेल्स मांगेगा, जिसे डिटेल्स को आपको भर देना है, जैसे कि चूज ऑप्शन <clears throat> आप किस कंट्री के उस कंट्री को डालना है, जैसे कि मैं इंडिया का हूँ तो इंडिया को यहाँ पर फिलअप कर देंगे।
सेलेक्ट करने के पश्चात में यहाँ पर आप लोग जो रहना है पर्सनल पर्सनल वाले पर उसको रहने देना है और यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप वाले बटन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के पश्चात में आपका जो यहाँ पर दिखाई देगा, यहाँ पर फर्स्ट नेम डालना है और यहाँ पर लास्ट नेम डाल देना है। डालने के पश्चात यहाँ पर अपना जो ईमेल एड्रेस है डालेंगे। यहाँ पर आपका जो भी स्टेट है यानी आप जो भी स्टेट से है, जैसे कि यूपी से तो यूपी डालेंगे, जो भी है, और किस सिटी से यहाँ पर डालना है और यहाँ पर जो है एड्रेस को डालना है और यहाँ पर जिप कोड।
फिलअप करने के पश्चात में पर्सनल वाले पे ही रहने देंगे, फिर नेक्स्ट स्टेप वाले बटन पर क्लिक करेंगे।
हालांकि दोस्तों यह डोमेन नेम ले रहे हैं तो यह पूरा रजिस्टर्ड होता है, जिसका अर्थ आपको पूरा डिटेल्स को भरना है।
जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अपने सभी डिटेल्स को भर देना है, जैसे कि फर्स्ट नेम और लास्ट नेम, यानी सब डिटेल्स को यहाँ पर भर देना है कि आपका ईमेल एड्रेस, आप किस सिटी के रहने वाले हैं, एड्रेस, अपना पिन कोड अर्थात जिप कोड, जैसे तीन अंक का होता है नहीं वही छः अंक का होता है वही वाला डालना है।
दोस्तों यहाँ पर सब डिटेल्स को मैंने भर लिया। मैं एक बार फिर से याद दिलाता हूँ। यहाँ पर अपना नाम डाल देना, जैसे मेरा नाम हरि है तो हरि यहाँ डालेंगे। यहाँ पर लास्ट नेम डाल देंगे तो यहाँ पर जैसे कि आपको जो भी कुमार है तो कुमार डाल देंगे। अपना ईमेल एड्रेस को यहाँ पर डाल देंगे। अपने जिस भी स्टेट के, जैसे मैं उत्तर प्रदेश या बिहार तो बिहार डाल सकते हैं, चाहे आप सिटी की सिटी में रहते हैं और अपना थोड़ा सा एड्रेस डाल देंगे। ज़्यादा नहीं आता तो थोड़ा बहुत यहाँ पर भर दीजिएगा, बहुत पूरा भरने का प्रयास मत करिएगा। या तो भर सकते हैं। यहाँ पर जिप कोड अर्थात अपने एरिया का पिन कोड डाल देना, जैसे कि छह डिजिट का होता है, जैसे चौरासी तैंतीस पंद्रह, यानी जो भी पिन कोड होगा उसे डाल देंगे।
और यहाँ पर दोस्तों मैं सब कुछ को भर दिया हूँ।
और यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। डालने के पश्चात में आपको यहाँ पर दिखाई देगा फिनिश रजिस्ट्रेशन, इसी वाले बटन पर आपको करना है क्या क्लिक।
भरने के पश्चात दोस्तों देख सकते हैं कि मैं स्टेट उत्तर प्रदेश सिटी डाल दिया हूँ, विलेज डाल दिया हूँ और यहाँ पर अपना मैं पिन कोड डाल दिया हूँ।
जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे, क्लिक करने के पश्चात यहाँ पर दिखाई देगा कंटिन्यू का बटन, इसी कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करेंगे।
और यहाँ पर एक मोबाइल है जिसकी वेबसाइट मैं बना रहा हूँ, उन्हीं की मोबाइल है, उनका मोबाइल डालने के पश्चात मैं फिनिश रजिस्ट्रेशन वाले बटन पर क्लिक किया।
दोस्तों यहाँ पर आने के पश्चात में आपको करना है क्या कि गेट और न्यू डोमेन वाले बटन पर आपको करना है क्या क्लिक। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको करना है क्या कि यहाँ पर जो दिखाई देगा
जैसे दोस्तों क्लिक किया तो यहाँ पर लगभग बन गया है।
दोस्तों यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर अभी दिखाई दे रहा है कि योर डोमेन इज पेंडिंग, यानी अभी मेरा डोमेन एक्टिव नहीं हुआ है।
यहाँ पर कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करते हैं। जैसे दोस्तों देख सकते हैं कि यह डोमेन हो गया है या क्लेम हो चुका है दोस्तों डोमेन।
तो यहाँ पर हमारे ईमेल एड्रेस पर एक गया होगा वेरिफिकेशन के लिए, तो उस पर क्लिक करना होगा।
दोस्तों यहाँ पर आपको दो बार बैक बटन को प्रेस कर देना है।
यहाँ पर देख सकते हैं एक्टिव तो हो गया है स्टेटस, लेकिन अभी पूरा फाइनल नहीं हुआ है। अभी यहाँ पर देख सकते हैं कि पेंडिंग में पड़ा हुआ है। तो मैं इसको मतलब अपने ईमेल एड्रेस में जा कर के वेरीफाई करता हूँ। दोस्तों अपना जब Gmail अकाउंट खोलेंगे तो कुछ आपके में ऐसा मेल आया होगा। हालांकि दोस्तों अपना Gmail एप्लीकेशन में जाकर ओपन करेंगे, मैं आप ही गूगल क्रोम में ही इसे ओपन किया हूँ। तो यहाँ पर यह मेल आया होगा कि होस्टिंगर डोमेन्स डॉट कॉम करके, तो इसी वाले पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाई देगा एक यहाँ पर लिंक थोड़ा सा बड़ा सा दिखाई देगा। यहाँ पर जो दो लिंक है इसी लिंक पर क्लिक कर देंगे तो हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं लिंक पर क्लिक करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर लिंक पर क्लिक करने के पश्चात में यहाँ पर जो वेरीफाई का बटन दिखाई देगा इसी वेरीफाई पर क्लिक करना है। तो दोस्तों यह पूरा मेरा वेरीफाई हो चुका है। तो अब मुझे यहाँ से बैक हो जाना है, या तो कट ही कर सकते हैं। अब कट करने के पश्चात में मैं जिस क्रोम में था वहाँ पर आ जाता हूँ। दोस्तों देखेंगे यहाँ पर मैं डायरेक्ट कट किया था, तो यहाँ पर आने के पश्चात में यहाँ पर मैं इसे रिफ्रेश कर देता हूँ। तो रिफ्रेश करने के पश्चात में आपको लोगों को दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा स्टेटस, यहाँ पर देख सकते हैं कि पूरा एक्टिव दिखाई दे रहा है और ईमेल वेरिफिकेशन भी वेरीफाइड दिखाई दे रहा है। दोस्तों आपको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम आती है तो मेरे से संपर्क कर सकते हैं, यदि आपको साइट बनाने में कहीं भी प्रॉब्लम आएगी तो दोस्तों। और मैं हालांकि पूरा स्टेप बाय स्टेप बताने का प्रयास कर रहा हूँ।
दोस्तों यहाँ वेरीफाइड होने के पश्चात में आपको दिखाई देगा यहाँ पर नीचे connect your website to your hosting plan, यानी जो आपका होस्टिंग प्लान है और यह वेब या डोमेन नेम है, इन्हें आपको क्या करना है कि कनेक्ट करना है। कनेक्ट करने के लिए इसी पर आपको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात में आपका होस्टिंग प्लान को सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर मेरा होस्टिंग प्लान है प्रीमियम वेब होस्टिंग, तो इसी पर क्लिक करने के पश्चात में आप भी उसी प्रीमियम वेब होस्टिंग पर ही क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात यहाँ पर कन्फर्म वाले बटन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों देख सकते हैं यार कि यह मेरा कनेक्ट हो चुका है और यहाँ पर आने के पश्चात यहाँ पर देख देखिए स्टार्ट नाउ का बटन दिखाई देगा, इसी पर आपको करना है क्या क्लिक। क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको यहाँ पर दिखाई देगा I am creating, यहाँ पर ऐसा दिखाई देगा। यहाँ पर है क्या बताता चलता हूँ थोड़ा सा। Who are you creating the website, यानी आप अपनी वेबसाइट को क्रिएट करना चाहते हैं तो ऐसा है I am creating it's myself. आप पहले वाले मैं वेबसाइट को क्रिएट करना चाहता हूँ, अब मैं इसे फटाफट सेलेक्ट करता चलता हूँ। दोस्तों आपको जैसे मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ बस उसी पर करना है। यहाँ पर I am building it myself वाले पर क्लिक करना है। हु क्रिएटिंग द वेबसाइट, यानी इसी वाले पर पहले वाले पर क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के पश्चात में दोस्तों यहाँ पर कई आपको ऑप्शन दिखाई देगा कि आपका वेबसाइट कैसा रहेगा, ऑनलाइन स्टोर रहेगा, ब्लॉग रहेगा, बिजनेस रहेगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है किस पर कि आपका जो रहेगा वेबसाइट, यहाँ पर ब्लॉग वाला पर क्लिक करना है। यहाँ पर सेकेंड वाला जो दिखाई दे रहा है इसी पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात दोस्तों आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि यहाँ do you need a help building your website, तो यहाँ पर यस है और यहाँ पर नो थैंक्स है। तो आपको यहाँ पर करना है क्या दोस्तों, यहाँ पर नो थैंक्स वाले पर क्लिक कर लेना है।
दोस्तों यहाँ पर आपको करना है क्या कि यस प्लीज़ वाले पर कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पर आप लोग I am beginner, अभी आप लोग बिगिनियर होंगे तो यहाँ पर आप लोग इस पहले वाले पर ही क्लिक करना है। तो यहाँ पर कुछ समय के लिए प्रोसेसिंग लेने के पश्चात में यहाँ पर आपको ऑप्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर है क्या कि यहाँ पर दिखाई देगा क्रिएट अ न्यू वेबसाइट, यहाँ पर पहला ऑप्शन दिखाई देगा और सेकेंड ऑप्शन दिखाई देगा माइग्रेट योर माई वेबसाइट. तो आपको करना है क्या कि जो पहला वाला ही है क्रिएट और न्यू वेबसाइट, अभी जो वेबसाइट बन रही है नई वेबसाइट बन रही है, तो यहाँ पर आप लोगों को क्रिएट अ न्यू वेबसाइट वाले पर क्लिक करना है, यानी सेलेक्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात में यहाँ पर आपको दिखाई देगा दोस्तों, यहाँ पर दिखाई देगा कि यहाँ पर होस्टिंगर बिल्डर और यहाँ पर वर्डप्रेस। हालांकि दोस्तों बहुत लोग को गलती हो जाती है कि यहाँ पर ये जो होस्टिंगर बिल्डर है इसी वाले पर सेलेक्ट होते हुए भी नीचे वाले पर क्या कर देंगे, जो नीचे दिखाई दे रहा है इसी पे क्लिक कर देंगे, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, आपको वर्डप्रेस पर काम करना है। तो यहाँ पर जो वर्डप्रेस वाला बटन दिखाई दे रहा है इसी वाले पर आपको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात में दोस्तों यहाँ पर दिखाई देगा यहाँ पर सेलेक्ट वर्डप्रेस, यहाँ पर भी आप लोग क्लिक करेंगे। तो दोस्तों मैं यहाँ पर आप लोगों को क्लिक करता हूँ सेलेक्ट वर्डप्रेस। यहाँ पर करने के पश्चात में दोस्तों
आपको यहाँ पर एक पासवर्ड पूछेगा, ध्यान से देखिएगा, अपना यहाँ पर जो दिखाई देगा ईमेल एड्रेस डाल देंगे और यहाँ पर एडमिनिस्टर पासवर्ड, यानी आपको यहाँ पर कोई एक पासवर्ड को सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड सब कुछ सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसमें क्या क्या रहना चाहिए, एक नंबर आना चाहिए, जैसे कि दोस्तों पासवर्ड सेलेक्ट करते समय क्या ध्यान देना है कि कोई संख्या ले लेना, एक दो तीन चार, कोई सिंबल लेना जैसे कि at the rate dollar symbol ले लेना, या कुछ भी कोई भी परसेंटेज सिंबल ले लेना। एक आपको लोअर केस यानी एक आपको स्मॉल लेटर में लिख देना, एक अपर केस यानी एक कैपिटल अक्षर में, और एक कोई आपको एट टू एट यानी फिफ्टी यानी आठ कैरेक्टर मिनिमम लेना है, जैसे कि आपको आठ अक्षर ले लेना है, और ओनली लैटिन लेटर्स। यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लिखता हूँ पासवर्ड को, और ये पासवर्ड दोस्तों आपको सेलेक्ट करके यहाँ पर किसी डायरी में नोट कर लेना है, क्योंकि जब लॉगिन करते समय डब्ल्यू पी एडमिन में लॉगिन करते समय यही आपका पासवर्ड और ईमेल एड्रेस चाहिए। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने पासवर्ड को सेलेक्ट कर लिया है। सेलेक्ट करने के पश्चात में आपको दिखाई देगा एक कंटिन्यू का बटन, इसी कंटिन्यू वाले बटन पर आपको करना है क्या क्लिक। जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर बहुत ढेर सारे ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको करना है क्या कि यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है यानी हुक कॉमर्स, यानी आपको यहाँ पर जो बता रहा हूँ दोस्तों उसी को सेलेक्ट करना है, अन्यथा स्किप करना है इसे भी। दोस्तों यहाँ पर करना है क्या कि यहाँ पर जो ये प्लगइन है ये ऑटो रिकमेंड कर रहा है कि आप प्लगइन इसे पहले से ही रख लेंगे। तो यहाँ पर करना है कि यहाँ पर इस प्लगइन को स्किप करते हुए यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है नीचे, या तो कंटिन्यू वाले पर भी क्लिक कर सकते हैं, या तो नीचे दिखाई दे रहा है skip I will manage plugin later, इस पर भी क्लिक कर सकते हैं, या तो कंटिन्यू वाले बटन पर भी क्लिक कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं कंटिन्यू वाले बटन पर ही क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के पश्चात दोस्तों यहाँ पर बोलेगा कि कौन सा थीम यहाँ पर यूज करेंगे, तो यानी यहाँ पर यहाँ जनरेट प्रेस बोल रहा है ऑलरेडी। तो दोस्तों मैं यहाँ पर कोई भी सेलेक्ट नहीं करता हूँ, बस आपको कुछ भी नहीं सेलेक्ट करना है, ये सब मैं सेलेक्ट करूँगा आपके डब्ल्यू पी एडमिन में जाकर के उसी जगह। हालांकि दोस्तों यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है सो मोर वाले पर क्लिक कर सकते हैं, या तो यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है skip I don't need template, इसी वाले पर आपको करना है कि क्लिक, यानी यहाँ पर आप लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात में आपको यहाँ पर दिखाई देगा चूज अ डोमेन, यानी जो डोमेन है, तो यहाँ पर मेरा डोमेन है क्या फैक्ट शुभम डॉट कॉम है, और इसी को आपको करना है क्या सेलेक्ट। तो दोस्तों यहाँ पर सेलेक्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात में यहाँ पर दिखाई देगा यानी आपका जो सर्वर, सर्वर लोकेशन, यानी आपकी सर्वर लोकेशन पर कहाँ पर सेलेक्ट करना चाहते हैं। दोस्तों यदि आप इंटरनेशनल ब्लॉगिंग करना चाहते हैं जैसे यूएस यूके में, तो आप लोग यहाँ पर जो पेंसिल का आइकन दिखाई दे रहा है, पेंसिल का आइकन पर क्लिक करके यूएस को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग अपने सर्वर को सेलेक्ट कर सकते हैं। हालांकि दोस्तों यदि आप इंडिया में ही करना चाहते हैं ब्लॉगिंग तो आप लोग एशिया को ही सेलेक्ट रहने देना, कोई भी इसमें छेड़खानी मत करना। और सोच रहे हैं दोस्तों कि मैं इंडिया में और अदर कंट्री में दोनों में रैंक करवाऊंगा अपनी साइट को, तो पर भी आप लोगों को यहाँ पर कोई भी छेड़खानी नहीं करनी है। यहाँ पर आपको करना है क्या कि फिनिश सेटअप जो नीचे बटन दिखाई दे रहा है, इसी वाले बटन पर आपको करना है क्या क्लिक।
तो दोस्तों यहाँ पर आने के पश्चात में यह ऑटोमेटिक देखेंगे दोस्तों तो ये ऑटोमेटिक सब कुछ अपने आप होगा। यहाँ पर जो भी रहेगा ये ऑटोमेटिक हो रहा है। यहाँ पर जो परसेंटेज चल रहा है ऑटोमेटिक, यह दोस्तों कुछ ही मिनटों में होगा और यहाँ पर ऑटोमेटिक कंप्लीट हो जाएगा। आपको यहाँ पर कुछ भी प्रोसेस को करना नहीं है। तो यह ऑटोमेटिक हो रहा है तो बस इसे होने दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर नेटवर्क एरर बता रहा है तो इसे कट कर देता हूँ मैं। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर पूरा का पूरा यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर वर्डप्रेस भी इंस्टॉल हो गया होगा। तो मैं अभी अपनी वेबसाइट को विजिट करता हूँ और देखता हूँ कि क्या हुआ है कि नहीं। तो मैं इसे एक न्यू टैब में ओपन कर लेता हूँ। न्यू टैब में ओपन करने के लिए आपको जो है यहाँ पर थ्री डॉट और एक प्लस का बॉक्स दिखाई देगा, यानी बटन दिखाई देगा, इसी पर क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर न्यू टैब ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो डोमेन नेम लिए हैं उसी को यहाँ पर टाइप कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पर है क्या domain name fact fact Shubham S H U B H M dot com, यानी जो डोमेन नेम आपने लिया है इसी को यहाँ पर टाइप करेंगे। टाइप करने के पश्चात में आप लोग यहाँ पर सर्च करेंगे तो दोस्तों देख सकते हैं जो मैंने अभी डोमेन नेम लिया था यहाँ पर यह लाइव हो चुका है, लेकिन अभी इसमें कस्टमाइजेशन बाकी है जो कि मैं आपको पूरा कस्टमाइजेशन करके ए टू जेड दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर जो मैंने अभी दिखाया था, यानी यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जो अभी आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर दोस्तों, तो यानी आपको यहाँ पर जो होस्टिंगर है, होस्टिंगर में आप लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर आपको आवश्यकता लगेगी, लेकिन अब इसकी आवश्यकता दोस्तों पूर्णतया ख़त्म हो चुकी है। तो आपको करना है क्या कि यहाँ से आप कट कर सकते हैं या तो इसे स्किप कर सकते हैं। अब अपने वर्डप्रेस में लॉगिन करना है और उसी जगह से सब कुछ मैनेज करना है। दोस्तों अब वेबसाइट को अपने वर्डप्रेस को लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए अपना जो क्रोम ब्राउज़र है, क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे। यहाँ पर जैसे क्रोम ब्राउज़र है दोस्तों, यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे और अपने डोमेन नेम को पहले टाइप करेंगे। तो डोमेन नेम क्या था, fact F A C T Shubham S H U S H U S H U B H A M fact Shubham और डॉट कॉम। ध्यान से देख लीजिएगा दोस्तों, फैक्ट शुभम डॉट कॉम। फिर यहाँ पर स्लैश लगाना है, स्लैश लगाने के पश्चात में डब्लू पी लगाना है, फिर यहाँ पर हाइफन लगाना है, फिर यहाँ पर डाल देना है admin A D M I N, यानी यहाँ पर मीनिंग ध्यान से देख लीजिएगा, डब्लू पी एडमिन डालना है। डालने के पश्चात में यहाँ पर जो नीचे दिखाई दे रहा है सर्च वाला, सर्च वाले पर क्लिक कर देंगे तो यानी फैक्ट शुभम डॉट कॉम खुल जाएगा। ओपन होने के पश्चात दोस्तों यहाँ पर आपका ईमेल एड्रेस पूछ रहा है और यहाँ पर पासवर्ड। दोस्तों मैंने पिछले बार बताया था कि ये कॉपी में नोट कर लेना, यहाँ पर जो ईमेल एड्रेस डाले होंगे वहाँ पर और जो यहाँ पर पासवर्ड सेट किए थे, मैं सेट किया था उसी को यहाँ पर फिलअप करना है। तो मैं यहाँ पर डाल लेता हूँ दोस्तों और आगे प्रोसेस करता हूँ।
तो दोस्तों मैंने यहाँ पर अपना जो ईमेल एड्रेस है, जो मैंने वहाँ पर ईमेल एड्रेस डाला था, ईमेल एड्रेस को, और यहाँ पर जो पासवर्ड था, जैसे कि मैंने बताया था कि एक कैपिटल लिखना है, एक लोअर लिखना है, और यहाँ पर आ, जो एक सिंबल लिखना है, तो वही वाला चीज़ यहाँ पर मैंने डाल लिया है। डालने के पश्चात यहाँ पर रिमेंबर भी पासवर्ड मात्र एक बार इसे क्लिक कर देंगे तो आपको पासवर्ड आपको बार बार डालने की आवश्यकता नहीं रहेगी। फिर यहाँ पर करने के पश्चात यहाँ पर लॉगिन वाला जो बटन दिखाई दे रहा है, इसी लॉगिन वाले बटन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों क्लिक करने के पश्चात में आपका पूरा वर्डप्रेस का, यानी यहाँ पर वर्डप्रेस आपका ओपन हो जाएगा। तो आप लोग वर्डप्रेस को देख सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ भी यदि नहीं समझ में आ रहा, यदि नहीं होंगे दोस्तों तो आपको कुछ भी नहीं समझ में आ रहा होगा। तो आपको कुछ भी नहीं करना है दोस्तों, इसे कट करना चाहते हैं कट कर सकते हैं। तो आपको करना है क्या दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर जो थ्री डॉट दिखाई दे रहा है, यहाँ पर मैं कुछ इसमें प्रोसेस को बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर थ्री डॉट वाले पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर आने के पश्चात दोस्तों होता है क्या कि जैसे कोई अप्लीकेशन को होता है ना, अप्लीकेशन हमेशा अपडेट होती रहती है, जैसे प्ले स्टोर पर जा करके अपडेट करना होता है, ऐसे सेम टू सेम दोस्तों इसे भी अपडेट आप कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर कोई ज़्यादा मतलब नहीं निकलता है। आपको यहाँ पर इस पर हर फीचर के बारे में बता रहा हूँ दोस्तों। और यह डैशबोर्ड है, इसका कुछ भी मतलब नहीं, होम है कुछ भी मतलब नहीं दोस्तों, है मतलब, लेकिन आपको जानने लायक कुछ भी नहीं है। आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या क्या पड़ेगा यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर जो पोस्ट वाला बटन दिखाई देगा यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए होगा, क्योंकि दोस्तों इसी इसी पर क्लिक करके आप लोग पोस्ट को लिखेंगे। कैसे लिखना है दोस्तों मैं आपको ए टू जेड आगे बताने वाला हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं बताता हूँ दोस्तों कि एक हर फीचर के बारे में बता देता हूँ। तो सबसे इंपॉर्टेंट में अभी तक क्या आया हुआ है, आपको बस इसी चीज़ को याद कर लेना है कि एक पोस्ट हमें याद करना है, मतलब इसी में मेरा सब कुछ कार्य होगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो मीडिया है, मीडिया का भी आवश्यकता लगेगी, लेकिन यहाँ पर कोई भी अभी यूज़ नहीं आएगा। यहाँ पर दोस्तों पेज आएगा, यहाँ पर पेज चार पाँच पेज को यूज़ करना है, जैसे कि कॉन्टैक्ट और प्राइवेसी पॉलिसी, यानी यही सब पेजेस को यहाँ पर ऐड करना है। तो इसी पेज वाले पर क्लिक करके करेंगे। हालांकि दोस्तों इसका भी बात एक ही बार आवश्यकता लगेगी, फिर कभी नहीं लगेगी। और यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर कमेंट्स है, जैसे कि आपके हमारे यूट्यूब चैनल में नीचे कमेंट्स वाला बटन दिखाई देता है, तो वहाँ पर लोग comment करते हैं। तो वैसे ही दोस्तों आपके वेबसाइट में लोग comment करेंगे तो comment आपको कहाँ से शो होगा, तो यहाँ पर जब comment वाले बॉक्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दिखाई देगा। तो यानी यहाँ पर दोस्तों डब्ल्यू बी फॉर्म, यहाँ पर कोई भी फॉर्म भर सकते हैं दोस्तों, तो इसकी भी कभी भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं, यहाँ पर स्क्रॉल करने के पश्चात में यहाँ पर दोस्तों दिखाई देगा अपीयरेंस, यानी अपीयरेंस यानी आपकी वेबसाइट कैसे दिखाई देगी यहाँ पर आपको शो होगा। इस पर मैं अभी आपको क्लिक करके बताऊंगा। हालांकि यहाँ पर दोस्तों एक थीम सेक्शन आएगा, इसी जगह सब कुछ यहाँ पर आएगा। तो यहाँ नहीं कहने का मतलब दोस्तों कि सबसे पहले नंबर पर किसकी आवश्यकता पड़ेगी, सबसे ज़्यादा आवश्यकता किसकी पड़ेगी, तो सबसे ज़्यादा आवश्यकता पोस्ट की पड़ेगी। तो और कुछ एक वन टाइम के लिए अपीयरेंस की आवश्यकता पड़ेगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर कुछ प्लगइन की भी आवश्यकता पड़ेगी। यहाँ पर प्लगइन भी इंपॉर्टेंट है, यानी अभी तक तीन इंपॉर्टेंट दिख चुके हैं। यानी प्लगइन में प्लगइन क्या होती है, प्लगइन जैसे कि होता है दोस्तों कि कोई भी चीज़ करने के लिए, फंक्शन करने के लिए, कार्य करने के लिए, जैसे कोई भी एप्लीकेशन हो गया, हर चीज़ के लिए, जैसे कि हम लोगों के लूडो खेलने के लिए एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेते हैं, स्नैक्स खेलने के लिए एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ता है, जी टी ए फाइव को खेलने के लिए एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ता है। वैसे ही दोस्तों इस वेबसाइट में यानी वर्डप्रेस में छोटी छोटी प्लगइन्स होती हैं, यानी कह सकते हैं कि छोटी छोटी वही गेम्स वाली वही छोटे छोटे कार्य के लिए कुछ प्लगइन्स होती हैं, जो कि यहाँ पर हम प्लगइन्स में इंस्टॉल करेंगे। कैसे इंस्टॉल करना है मैं वो आगे बताऊंगा। यहाँ पर यूज़र है, यानी आप स्वयं के मतलब कि मैं यहाँ पर यूज़र है जो कि एडमिन हो, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। हालांकि इसका कभी भी कोई भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी, टूल्स के भी आपको कभी जल्दी आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ना ही इसको आवश्यकता पड़ेगी। सेटिंग की दोस्तों कुछ कुछ कभी कभी आवश्यकता पड़ती रहेगी, जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों रही बात की या जो वो वर्डप्रेस इंस्टॉल करेंगे, वर्डप्रेस का यहाँ पर ओवरव्यू मैंने दिया है। तो दोस्तों आप आपको मैं इसमें जो इम्पोर्टेंट सेटिंग है वर्डप्रेस में, उस सेटिंग को करके दिखाने वाला हूँ, यानी आपके मोबाइल से ही, यानी मोबाइल से ही सब कुछ सेटिंग करने वाला हूँ। तो पुनः मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, यहाँ पर जो थ्री डॉट है इस पर क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों जो लोग नए होंगे तो यहाँ पर आपको बहुत ही ज़्यादा समझ में आए, नहीं आएगा कि इसमें क्या क्या ऑप्शन है, इसलिए दोस्तों मैं आपको पुनः ओवरव्यू दे दिया हूँ। फिर से मैं एक बार याद दिला देता हूँ कि आपको सबसे ज़्यादा पोस्ट जो भी लिखना होगा इसमें आना पड़ेगा, और जब भी कोई कहेगा कि प्लगइन इंस्टॉल करो तो इसमें आना पड़ेगा, और कोई भी थीम कहेगा तो अपीयरेंस वाले में आना पड़ेगा। और दोस्तों कुछ सेटिंग के लिए बात की जाएगी तो सेटिंग वाले पर आपको करना पड़ेगा। हालांकि दोस्तों मैं अब अपनी इसमें से कुछ भी जो भी है कस्टमाइजेशन करना स्टार्ट करता हूं। तो दोस्तों सबसे पहले यहां पर जब आएंगे, यहां पर जो थ्री डॉट है, थ्री डॉट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात में जो यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है सेटिंग वाले बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर एक सेटिंग करना है दोस्तों, सेटिंग वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो एक टैब ओपन हो जाएगा। ओपन होने के पश्चात में आपको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पर यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है एक परमा लिंक, इसी वाले परमा लिंक वाले बटन पर क्लिक करेंगे। तो परमा लिंक वाले बटन पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा ऐसे इस पर सेलेक्ट होगा। तो आपको करना क्या है कि यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है पोस्ट नेम, इसी वाले बटन पर क्लिक करना है। तो आपको पोस्ट नेम जैसे बता रहा हूँ दोस्तों आपको कर देना है। बस पोस्ट नेम वाले पर क्लिक करने के पश्चात थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के पश्चात में यहाँ पर दिखाई देगा एक सेव चेंज, सेव चेंज वाले बटन पर क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पोस्ट नेम वाले पर ही सेलेक्ट हुआ है और यहाँ पर सेव भी हो चुका है। तो यानी यह पहले सेटिंग हुई। तो आपको फिर से आपको करना है क्या कि जैसे कि मैं बोलूँगा तो आपको यहाँ पर भी आपको क्लिक करना है। तो यानी एक जब सेटिंग में के अंदर चले जाएंगे, चले जाने के पश्चात में आपको अगेन भी यहाँ पर आपको क्लिक करना है। थ्री डॉट बोलूँगा तो आपको समझ जा रहा है कि यहाँ पर यहाँ पर पुनः पूरा ऑप्शन शो होने लगेगा। देख सकते हैं कि मैंने आपको सबसे पहले कहाँ गया था, सेटिंग, सेटिंग में फिर परमा लिंक। हालांकि दोस्तों आप सेटिंग का काम खत्म हो गया तो इस पर क्लिक करके इसे बंद भी कर, किया जा सकता है। हालांकि इसका अभी कोई आवश्यकता नहीं। अब मुझे करना है क्या कि सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर एक थीम को इंस्टॉल करना है। थीम को इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पर जो अपीयरेंस का बटन दिखाई दे रहा है, अपीयरेंस वाले पर क्लिक करेंगे। क्लिक पर क्लिक करने के पश्चात में यहाँ पर थीम दिखाई देगा, थीम वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों मैं बता रहा हूँ एकदम सेम टू सेम आपको करना है। यहाँ पर क्लिक करने के पश्चात आपको दिखाई देगा एक ऐड न्यू का बटन, इसी वाले बटन पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सर्च कौन सा करना है, यहाँ पर जनरेट प्रेस क्लिक करना है। यहाँ पर सर्च क्या करना है, generate press, G E N E R A T E, generate press, generate press, generate press search करेंगे। जनरेट प्रेस यहाँ पर आ जाएगा, इसी वाले पर आपको करना है क्या क्लिक। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आएगा क्या इंस्टॉल, तो आपको करना है क्या इंस्टॉल कर लेंगे। दोस्तों यह जनरेट प्रेस थीम इंस्टॉल हो चुकी है, लेकिन अभी तक इसे मैं एक्टिवेट नहीं किया हूं। लेकिन दोस्तों ये इसे एक्टिवेट करते ही दोस्तों थीम का कस्टमाइजेशन बहुत ही अच्छा लुकअप हो जाएगा। लेकिन दोस्तों मैं दिखाना चाहता हूं कि अभी वेबसाइट कैसी दिख रही है, तो मैं एक न्यू टैब ओपन कर लेता हूं। यहाँ पर जो प्लस वाला बटन दिखाई दे रहा है, इसी प्लस वाले पर क्लिक करके एक न्यू टैब में आपको दिखा देना चाहता हूँ कि अभी वेबसाइट कैसे दिख रही है। Fact fact Shubham, S H U B H A M, fact Shubham dot com, यानी फैक्ट शुभम डॉट कॉम को सर्च कर लेता हूँ। तो दोस्तों अभी भी देख सकते हैं वेबसाइट का लुकअप ऐसा है, लेकिन वहाँ से जो एक्टिवेट है उस पर क्लिक करेंगे तो एक्टिवेट होकर के बहुत ही अच्छी लुकअप आ जाएगी। तो पुनः उसको लाने के लिए आपको क्या करेंगे, यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है इसी वाले बटन पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों मैं आप चाहता हूं कि आप बार बार मुझे न्यू टैब ओपन करना पड़ रहा है, तो इसलिए दोस्तों मैं करूंगा क्या कि दोनों को मर्ज कर लूँगा। तो यहाँ पर मर्ज करने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, मर्ज करने का मतलब दोस्तों ये वाला जो है और ये वाला ये दोनों एक साथ हो जाए, नीचे दिखाई देना चाहिए। उसको के लिए करना क्या पड़ेगा, जैसे कि मैं मर्ज करने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, इसी को आप लोग को थोड़ा सा सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि सेलेक्ट करने का मतलब कि इसको दबा लेंगे, दबाने के पश्चात में ऐसा आ जाएगा, उंगली को प्रेस करेंगे तो आगे पीछे जाएगा। आने के पश्चात में दोस्तों आप लोग इसी में ढकेल देना, देखो भाग रहा है ना, तो इसी में आपको सेलेक्ट कर देना। सेलेक्ट करने के पश्चात में छोड़ देना है। छोड़ेंगे दोस्तों तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर दो टाइप से दिखाई दे रहा है। तो आप लोग किसी भी टाइम में ओपन कर लेंगे, ओपन कर लेंगे। जैसे मैं दोस्तों इसी पर ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप लोग ध्यान से देखना, नीचे दो टैब ओपन करके होकर के आ गए हैं। तो मैं पहले वाले टैब में चलता हूँ। अब देखेंगे अब बार बार मुझे यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है, यहाँ पर मुझे बार बार क्लिक नहीं करना पड़ेगा। जब भी मुझे नया टैब ओपन करना पड़ेगा एक ही साथ में, जैसे लैपटॉप में नहीं होता है, तो यहाँ पर जो प्लस वाला बटन दिखाई दे रहा है इसी पर मैं बहुत ढेर सारे टैब को ओपन करना ओपन कर सकता हूँ। तो हालाँकि मैं दोस्तों अभी जो जनरेट का थीम था, इंस्टॉल कर चुका था, लेकिन अभी एक्टिवेट नहीं किया था, तो एक्टिवेट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों आप जब इंस्टॉल करेंगे उसी समय आप लोग एक्टिवेट कर लेंगे। मैं आपको बताने के लिए उसमें लेकर गया था, लेकिन आपको वहां पर जाने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं उस थीम को एक्टिवेट कर चुका हूँ। एक्टिवेट करने के पश्चात में अभी देखेंगे वेबसाइट ऐसी दिख रही थी ना, लेकिन थीम को मैं एक्टिवेट कर चुका हूँ। तो एक्टिवेट करने के पश्चात में वेबसाइट कैसे दिखेगी, मैं इसे एक बार अगेन रिफ्रेश करता हूँ। रिफ्रेश करने के लिए मैं यहाँ पर रिफ्रेश करता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों वेबसाइट का लुकअप बदल चुका है। पहले कैसा वेबसाइट दिख रहा था, लेकिन अभी कैसा दिख रहा है। तो अभी इसे मुझे अच्छे तरीके से कस्टमाइजेशन करना है ताकि बहुत ही बेहतर दिखाई दे। तो अभी तक यहाँ पर क्या हुआ कि थीम अपलोड हो चुका है, थीम को मैंने अच्छे तरीके से कस्टमाइजेशन कर चुका है। अब यहाँ पर आपको करना है कि कुछ प्लगइन को इंस्टॉल करना पड़ेगा। प्लगइन को इंस्टॉल करने के लिए पुनः आपको यहाँ पर जो थ्री डॉट दिखाई दे रहा है इसी पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात में मैंने बताया था प्लगइन आपको कहाँ मिलेगा, तो यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है प्लगइन वाले सेक्शन, प्लगइन वाले सेक्शन पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात में आपको दिखाई देगा ऐड न्यू, ऐड न्यू वाले प्लगइन पर क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों मैं बता रहा हूँ वैसे सेम टू सेम आप प्लगइन को भी इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पर आ जाएंगे, यहाँ पर ऐड न्यू वाले पर आने के पश्चात में यहाँ पर जो दिखाई देगा प्लगइन को यहाँ पर सर्च कर लेंगे। दोस्तों जो भी प्लगइन इंस्टॉल करना पड़ेगा, यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है सर्च बॉक्स, इसी सर्च बॉक्स में सर्च करके हम लोग प्लगइन को इंस्टॉल करेंगे। लेकिन दोस्तों मैं अभी यहाँ पर हमें एक प्लगइन दिखाई दे रही है जो कि मोबाइल से यदि आप लोग blogging करेंगे तो यहाँ पर आपको क्लासिक एडिटर की दिखाई देगी, जो कि यहाँ पर सजेस्ट कर रही है। तो हमें करना क्या पड़ेगा, इस प्लगइन को आपको इंस्टॉल कर लेना पड़ेगा। लेकिन अभी कुछ और प्लगइन को हमें अभी इंस्टॉल करना है, जो कि कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन है, इजी टेबल ऑफ कंटेंट है, रैंक मैथ है, साइट किट है, जो कि यहाँ पर सर्च करके अभी हम लोग उसे इंस्टॉल करेंगे। तो दोस्तों पहले मैं क्लासिक एडिटर को यहाँ से इंस्टॉल कर लेता हूँ। इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले इंस्टॉल वाले बटन पर आप लोग क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों इंस्टॉल हो जाएगा तो यहाँ पर एक्टिवेट का बटन दिखाई देगा, इसे आप एक्टिवेट भी कर लेंगे। तो यह क्लासिक एडिटर दोस्तों प्लगइन एक्टिवेट हो चुकी है, यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है। यहाँ पर देख रहे हैं ना, एक क्लासिक एडिटर प्लगइन एक्टिवेट हो चुकी है। और यहाँ पर दोस्तों कुछ और अपने से प्लगइन इंस्टॉलेड है, उसे छोड़ देना है, उसे कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पर ध्यान से देखिएगा दोस्तों, यदि आप इस प्लगइन को अनइंस्टॉल करना चाहते हैं तो पहले डीएक्टिवेट पर क्लिक करेंगे, फिर डीएक्टिवेट पर, फिर उसके बाद डिलीट का ऑप्शन आएगा, उसे डिलीट कर देंगे। लेकिन हमें कोई डिलीट करने की आवश्यकता अभी नहीं है। अगेन दोस्तों आप लोगों को प्लगइन इंस्टॉल करने के लिए ऐसे ही दिखाई देगा दोस्तों, यहाँ पर ऐड न्यू, यहाँ पर प्लगइन दिखाई देगा, उसके सामने ऐड न्यू। तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर प्लगइन को ऐड करना है। ऐड करने के लिए दोस्तों फिर यहाँ पर आ जाएंगे। मैंने क्या बताया था, यहाँ पर आप लोग सर्च करेंगे। पहला प्लगइन मैं सर्च कर लेता हूँ, कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन, सी ओ, यहाँ पे कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन। जैसे दोस्तों कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन सर्च करेंगे, सर्च करने के पश्चात में यहाँ पर ये प्लगइन आ जाएगी। इसे आपको करना है क्या, इंस्टॉल। इंस्टॉल करने के पश्चात आप लोग यहाँ पर बटन चाप देंगे एक्टिवेट।
प्लगइन दोस्तों ये भी एक्टिवेट हो चुकी है। दोस्तों मैं फिर से एक बार रिकमेंड कर देना चाहता हूँ कि अब अगली प्लगइन है हमारे पास में इजी टेबल ऑफ कंटेंट्स, जो मैं प्लगइन बता रहा हूँ उसे आप लोगों को इंस्टॉल करना है। तो पुनः यहाँ पर ऐड न्यू वाले पर कर लेंगे। लेकिन दोस्तों आप सोच रहे होंगे कोई लोग अभी तक यहाँ तक नहीं पहुँचे होंगे, तो उनके लिए मैं फिर से याद दिला देना चाहता हूँ कि यहाँ तक आने के लिए यहाँ पर जो थ्री डॉट दिखाई दे रहा है, तीन लाइन, यहाँ पर देखिए दोस्तों यहाँ पर प्लगइन वाला सेक्शन है, प्लगइन वाले पर क्लिक कर देंगे। या तो यहाँ पर ऐड न्यू पर डायरेक्ट क्लिक कर दीजिएगा, या तो इंस्टॉल प्लगइन चाहे जहाँ पर क्लिक कर देंगे। यदि आप लोग ऐड न्यू पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप लोग यहाँ पर आ जाएंगे। जैसे कि मैं बताता हूँ, यहाँ पर जो यहाँ पर ऐड न्यू दिखाई दे रहा है और वहाँ पर जो ऐड न्यू दिखाई दे रहा है दोनों एक ही जगह लेकर जाएगा। तो मैं यहाँ पर आपको ऐड न्यू पर क्लिक करके मैं आपको लेकर चलता हूँ। यहाँ पर आने के पश्चात में यहाँ पर आप प्लगइन का नाम है easy table of content, E A S Y easy T A B L I table of contents. जब दोस्तों ये सर्च करेंगे तो इस प्लगइन को आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के पश्चात दोस्तों आपको यहाँ पर एक्टिवेट इस प्लगइन को कर लेना है। दोस्तों ये प्लगइन बहुत ही छोटी-छोटी होती हैं, आ, आप ऐसा मत समझिएगा कि एक मात्र केबी में दो चार दस के बी बीस के बी इतना में ही रहती हैं, बहुत बड़ी ये सब केबी में नहीं रहती, जिस कारण से यहाँ पर कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आती इंस्टॉल करने में, तुरंत का तुरंत ये सब प्लगइन इंस्टॉल हो जाती हैं। इसके पश्चात दोस्तों फिर अगली प्लगइन इंस्टॉल करना है जो कि जीपी प्रीमियम प्लगइन है। उसके लिए दोस्तों सबसे पहले पुनः फिर यहाँ पर कहीं और रिडायरेक्ट कर दिया है, इसके लिए पुनः जो तीन लाइन दिखाई दे रही है इसी पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो प्लगइन वाला सेक्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर प्लगइन वाला सेक्शन, प्लगइन वाले सेक्शन पर क्लिक कर देंगे और इंस्टॉलेट या तो ऐड न्यू वाले चाहे जहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर करने के पश्चात में ऐड न्यू वाले बटन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पर मैं जीपी प्रीमियम प्लगइन को इंस्टॉल करूँगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है, यहाँ पर सर्च करने पर जीपी प्रीमियम नहीं आएगा। इसके लिए दोस्तों आप लोग करेंगे क्या कि हमारे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों जो लोग भी होस्टिंग लेंगे हमारे एफिलिएट लिंक से, वो लोगों को मैं अब यह प्लगइन फ्री में दे दूंगा। लेकिन जो लोग ले लिए होंगे या लोग जो लोग कहीं और से लेंगे वो लोग भी मांगेंगे दोस्तों, तो मैं उनके लिए भी फ्री में ये प्लगइन दे दूंगा। तो लेकिन दोस्तों मेरे से थोड़ा सा कांटेक्ट कर लीजिएगा, जो व्हाट्सअप नंबर है या तो जो ईमेल एड्रेस है उस पर कांटेक्ट कर लेंगे तो मैं आपको ये प्लगइन पूरा फ्री में दे दूंगा। उसके लिए सबसे पहले दोस्तों इस प्लगइन को अपलोड करना पड़ेगा। अपलोड करने के लिए यहाँ पर अपलोड प्लगइन वाले बटन पर क्लिक करेंगे। अपलोड प्लगइन वाले पर क्लिक करने के पश्चात यहाँ चूज फाइल वाला जो बटन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करेंगे तो यह आपकी गैलरी में चला जाएगा। तो यहाँ पर मैंने उस प्लगइन को जहाँ पर रखा आप लोगों ने रखे होंगे वहाँ पर आप लोग सेलेक्ट कर लेंगे। हालांकि दोस्तों मैं यहाँ पर कहाँ पर रखा हूँ उसे सेलेक्ट करता हूँ अभी।
इसके लिए दोस्तों सबसे पहले अपने फाइल को सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर आएंगे और आने के पश्चात में मैं डाउनलोड वाले पर डाउनलोड किया हूँ और अभी मैं अपने टेलीग्राम पर अपलोड किया हूँ, या तो आप डायरेक्ट हमारे टेलीग्राम पर आ जाइएगा, वहाँ पर मैं इसे अपलोड कर दूँगा। मैं किसके किसको दूंगा, ऐसे बहुत लोग मांगेंगे, वहाँ पर अपलोड कर दूंगा। वहाँ पर आने टेलीग्राम पर क्लिक करेंगे तो मैं अभी टेलीग्राम से ही डाउनलोड किया हूँ अपने टेलीग्राम लिंक से, जो कि मैं आपको दे दूँगा अपने, अ, मतलब कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर है प्लगइन यार जीपी प्रीमियम है, ध्यान से देख लीजिएगा नाम क्या है इसका, जीपी प्रीमियम, इसी वाले पर सेलेक्ट कर लेंगे। एक मिनट दोस्तों, यह अलग प्लगइन सेट हो गई जी, ये तो ऑटोमेटिक वाला हो गया सेलेक्ट। एक मिनट, यहाँ पर है जीपी प्रीमियम, यहाँ पर दिखाई देगा जीपी प्रीमियम, यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के पश्चात में यहाँ पर जो इंस्टॉल नाउ का बटन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको कर लेना है क्लिक। दोस्तों क्लिक करने के पश्चात में आपको यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर आने के पश्चात जो यहाँ पर दिखाई दे रहा है एक्टिवेट प्लगइन, एक्टिवेट वाले प्लगइन पर आपको करना है क्या क्लिक। जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे ये प्लगइन भी आपकी पूरी एक्टिवेट हो चुकी है। अब दोस्तों मुझे आ, एक अगली प्लगइन इंस्टॉल करना है जिसका नाम है रैंक मैथ। तो रैंक मैथ के लिए यहाँ पर ऐड न्यू वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। आप लोग दोस्तों वहाँ से जो थ्री डॉट है ना, यदि आपको ये नहीं ऐड न्यू का बटन दिखाई देता है दिखाई देगा तो यहाँ पर थ्री डॉट वाले पर क्लिक करके प्लगइन वाले सेक्शन में आ जाएंगे। यहाँ पर सर्च करेंगे रैंक मैथ, तो R A N K rank M A T H. जैसे ही दोस्तों रैंक मैथ सर्च करेंगे तो यहाँ पर ये प्लगइन आ जाएगी। यहाँ पर आने के पश्चात यहाँ पर जो इंस्टॉल नाउ दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करेंगे। इंस्टॉल होने के पश्चात यहाँ पर एक्टिवेट दिखाई देगा, एक्टिवेट कर लेंगे। जैसे ही दोस्तों एक्टिवेट करेंगे आपको ऐसा आ जाएगा। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर कनेक्ट नाउ पर कनेक्ट भी कर सकते हैं, नहीं तो जो दोस्तों नीचे दिखाई दे रहा है स्किप नाउ यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। दोस्तों चलिए मैं आपको यहाँ पर कनेक्ट करके ही दिखा देता हूँ। कनेक्ट वाले पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के पश्चात में आप किससे कनेक्ट करना चाहते हैं, तो मैं अभी गूगल से कनेक्ट करना चाहता हूँ, तो गूगल पर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे तो आपका Gmail address, email address select करने के लिए बोलेगा, तो आप लोग कोई भी अपना एक ईमेल एड्रेस सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के पश्चात आप यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर ओके एक्टिवेट नाउ वाले बटन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के पश्चात दोस्तों आप लोग आ जाएंगे। यहाँ पर आप कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पर जो नीचे दिखाई दे रहा है स्टार्ट विजार्ड वाले बटन पर क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पर दोस्तों आप कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू वाले पर कर सकते हैं क्लिक।
फिर यहाँ पर दिखाई देगा गूगल कनेक्ट सर्विसेज, इसे छोड़ दीजिएगा। बस आप लोग सेव एंड कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करते चलिएगा। आपको कुछ भी नहीं करना है दोस्तों, बस save continue, save and continue. यहाँ पर दोस्तों आपको करना है क्या कि सेटअप एडवांस रिपोर्ट, तो आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पर आप लोग जो दिखाई दे रहा है प्रोसीड टू हेल्प पेज, यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हैं, या तो जो नीचे दिखाई दे रहा है एक बटन दिखाई देगा सेटअप एडवांस ऑप्शन, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आप लोग सेव एंड कंटिन्यू कर सकते हैं, या तो रोल मैनेजर को ऑन कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पर सिर्फ सेव एंड कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करता हूँ। आपको यदि कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है सेव एंड कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करते जाइएगा, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी यह अच्छी सेटिंग करके देता है। यहाँ पर दोस्तों ध्यान से देखिएगा, दो चीज़ कर लीजिएगा, एक 404 और एक रिडायरेक्शन, दो चीज़ों को ऑन कर लीजिएगा, मेरा रिकमेंडेशन रहेगा। यदि नहीं ऑन करते तो कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। सेव एंड कंटिन्यू जो दिखाई दे रहा है इसी पर क्लिक कर देंगे बस। अब फिर वही सेव एंड कंटिन्यू, यानी कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है तो आप लोग सेव एंड कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करते जाएंगे। फिर कुछ ही टाइम पश्चात आप लोग ऐसे पेज पर आ जाएंगे। यह दोस्तों रही रैंक मैथ एसईओ। यह यहाँ पर रैंक मैथ का कार्य है कि यह एसईओ के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्प करती है और ये इसकी पूरी सेटिंग हो चुकी है लगभग। अब आपको करना क्या है कि यहाँ पर जो थ्री डॉट दिखाई दे रहा है, थ्री डॉट मतलब थ्री लाइन, इस पर क्लिक करना है। एक प्लगइन को और अभी इंस्टॉल करना है। थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के पश्चात में जो दिखाई दे रहा है यहाँ प्लगइन, प्लगइन वाले पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के पश्चात में डायरेक्ट आप लोग इस पर भी क्लिक करके ऐड न्यू वाला ऑप्शन दिखाई देगा ऊपर, या तो डायरेक्ट आप लोग यहाँ पर ऐड न्यू वाले बटन पर क्लिक कर देंगे, क्योंकि मुझे एक और प्लगइन इंस्टॉल करनी है जिसका नाम है साइट किट। यानी यहाँ पर मीनिंग ध्यान से देख लीजिएगा, साइट किट सर्च कर लेंगे। दोस्तों यहाँ पर मेरा साइट किट का थोड़ा सा मीनिंग मिस्टेक हो गया, यानी यहाँ पर साइट का जो मीनिंग होगा क्या होगा, साइट एस I T E, तो यहाँ पे ई छूट गया था जिस कारण से अलग प्लगइन सजेस्ट कर रहा था। तो यहाँ पर साइट किट सर्च करेंगे तो यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है यह गूगल वाला सिंबल आ जाएगा, साइट किट बाई गूगल यहाँ पर आ जाएगा। इसे आप लोग को भी क्या करना है, इंस्टॉल नाउ वाले बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों इंस्टॉल हो जाएगा, यहाँ पर एक्टिवेट का बटन दिखाई देगा, आपको करना है क्या, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात दोस्तों आपका ऐसे आ जाएगा। यहाँ पर आने के पश्चात दोस्तों यहाँ पर आ जाएगा ये वाला मैसेज दिखाई देगा कंक्लूशन वाला, और यहाँ पर सेटअप स्टार्ट सेटअप वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे और यहाँ पर आपको जो कनेक्ट करना है, कनेक्ट करने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, साइन इन, यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है साइन इन वाला, साइन इन विथ गूगल वाले बटन पर क्लिक कर देंगे।
जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे आपका Gmail एड्रेस पूछेगा कि किससे आप लोग सेलेक्ट करना चाहते हैं, यानी किससे कनेक्ट करना चाहते हैं। तो आप लोग अपने Gmail एड्रेस को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के पश्चात में यहाँ पर दो बटन दिखाई, दो ऑप्शन दिखाई देगा, तो इसे आप लोग अलाउ कर दीजिएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। फिर यहाँ पर जो कंटिन्यू वाला बटन दिखाई दे रहा है, कंटिन्यू वाले पर क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक वेरीफाई का बटन दिखाई देगा, वेरीफाई पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर एक अलाउ का बटन दिखाई देगा, अलाउ पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर सेटअप वाला बटन दिखाई देगा, सेटअप पर। दोस्तों आपको कोई भी सेटिंग यदि ना समझ में आए तो आप लोग वीडियो को शुरू से फिर से देख सकते हैं या तो मेरे से संपर्क कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगा। यहाँ पर गो टू माई डैशबोर्ड वाले बटन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों आप लोग जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोग का साइट किट कनेक्ट हो चुका है। लेकिन दोस्तों अभी आप थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है। लेकिन दोस्तों अभी आपका यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है सेटअप गूगल एनालिटिक्स, इसको भी आपको यहाँ पर कनेक्ट करना है। तो इसके लिए आपको करेंगे क्या, इस पर क्लिक करेंगे सेटअप गूगल एनालिटिक्स पर। जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे फिर आपको वह अपने Gmail एड्रेस सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा, आप लोग Gmail एड्रेस को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के पश्चात दोस्तों आपको फिर इससे नीचे आ जाना है, यहाँ पर कंटिन्यू का बटन दिखाई देगा, कंटिन्यू कर लेना है। आपको मैं एक एक स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ, आप लोग ध्यानपूर्वक इस वीडियो को देखते रहिएगा और आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। यह दोस्तों देख सकते हैं कि यह एनालिटिक्स में भी ऑटोमेटिक कनेक्ट मैंने कर दिया है। तो यहाँ पर ऐसे करके आएगा, तो यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पर जो नीचे दिखाई देगा क्रिएट अकाउंट, क्रिएट अकाउंट आप लोग बटन पर क्लिक कर लेंगे। फिर से आपको दोस्तों वही अपना ईमेल एड्रेस को सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों आप लोग यहाँ पर घबराइएगा नहीं, आपको जैसा भी ऑप्शन आ रहा है बस उसको फॉलो करते जाइएगा। इस पर दोनों पर क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के पश्चात में नीचे दिखाई देगा कंटिन्यू। ये सब देख सकते हैं कि ना जाने कितनी बार रिपीट हो रहा है, बार बार Gmail एड्रेस को सेलेक्ट करने के लिए ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट कर रहा है। तो बस आपको घबराना नहीं है, आपको जैसी भी बोल रहा है वो आपको वैसे अलाउ करते जाना है, ये ऑटोमेटिक सब कुछ कर लेगा।
दोस्तों यह ऑटोमेटिक आपके गूगल एनालिटिक्स में रिडायरेक्ट कर देगा, तो आपको घबराना नहीं, यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पर जो दिखाई देगा I also accept कुछ टर्म एंड कंडीशन देगा, उसको यहाँ पर टिक कर दीजिएगा और नीचे एक और टर्म एंड कंडीशन देगा यहाँ पर, इसको भी आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं, या तो कोई दिक्कत नहीं, नहीं भी कर सकते हैं। और यहाँ पर I accept वाले पे जो भी है सब I accept कर लेना। I accept पर करने के पश्चात यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है I accept वाला बटन, इस पर भी आप लोग क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे पुनः आपको यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर आप लोग गो टू माई डैशबोर्ड वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। पुनः यह आपके वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में लेकर आ जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं कि आपके पुनः डैशबोर्ड में लेकर के आ चुका है। और यहाँ से आप लोग सब कुछ ट्रैफिक, आपको कुछ भी नहीं करना, जैसे मैंने बताया same to same step follow करेंगे, आपका सर्च कंसोल से भी यह कनेक्ट हो जाएगा और गूगल एनालिटिक्स से भी कनेक्ट हो जाएगा। आपको अलग से कनेक्ट करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। अभी तक दोस्तों आपके जो भी प्लगइन थी सब सेटअप हो गई है प्लगइन। अब आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पर जो थ्री डॉट दिखाई दे रहा है यानी तीन लाइन, यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके ऑप्शन शो होने लगेंगे। अब आपको थोड़ा सा थीम को कस्टमाइजेशन करना है, इसके लिए फिर से वही जो दिखाया मैंने आपको, तीन लाइन पर क्लिक करेंगे तो ये वाला ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ओपन होने के पश्चात में जो अपीयरेंस का बटन दिखाई दे रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात आपको यहाँ पर दिखाई देगा एक जनरेट पेज का, जनरेट पेज वाले बटन पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ एक्टिवेट करने का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर एक्टिवेट, तो सब एक्टिवेट पर आपको करना है क्या क्लिक, हर एक्टिवेट वाले बटन पर आपको करना है कि ऐसे सभी एक्टिवेट है, सभी को आपको एक्टिवेट कर लेना है। दोस्तों यहाँ पर मैं लगभग सभी को एक्टिवेट कर चुका हूँ, तो आपको भी जितने भी यहाँ पर एक्टिवेट बटन दिखाई देंगे सभी को आपको यहाँ पर करना है क्या एक्टिवेट। तो यहाँ पर सब कुछ एक्टिवेट हो चुका है, तो यहाँ पर आपको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये कंप्लीट करने के पश्चात दोस्तों आपको यहाँ पर दिखाई देगा एक साइट लाइब्रेरी, यहाँ पर दिखाई देगा आपको साइट लाइब्रेरी, इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात दोस्तों थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, जैसे कि यहाँ पर दिखाई दे रहा है स्क्राइब लिख रहा है और यहाँ पर लिख रहा है अभी इन्फो, यहाँ पर लिख रहा है इन्फो। ऐसे ही दोस्तों एक आपको दिखाई देगा मार्केटर, थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो आपको वो चीज़ दिखाई देगा। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है मार्केटर, और ऐसा होगा, ध्यान से देख लीजिएगा। इसी पर आप करेंगे क्या क्लिक। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर इसी प्लगइन को आपको करना है और इसी थीम को आपको एक्टिवेट करना है। लेकिन दोस्तों आपको अभी कुछ प्रॉब्लम आ रही होगी ना, तो दोस्तों आप लोग इसे डेस्कटॉप साइट में कर लेंगे। इसके लिए दोस्तों यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे कॉर्नर वाले में, और यहाँ पर जो नीचे दिखाई दे रहा है एक डेस्कटॉप साइट, यहाँ पर आप लोग क्लिक कर दीजिएगा।
थोड़ा सा डेस्कटॉप साइट में हो जाएगा तो बताने में बहुत ही आसानी होती है। यहाँ पर आ जाएगा, ऐसे आ जाएगा। और आपको दिखा, ध्यान से देखिएगा, थोड़ा सा मैं जूम करके दिखा देता हूँ कि साइट लाइब्रेरी कहाँ पर, यहाँ पर साइट लाइब्रेरी दिखाई देगी। अभी डैशबोर्ड पर थे यहाँ पर, यहाँ से आप लोग यहाँ पर आए थे जो कि मैंने आपको बताया था। अब मैं आपको खोल देता हूँ कि कौन मैंने आपको कहा था, यहाँ पर दिखाई देगा, यहाँ पर यही वाला है ना, देख सकते हैं कि मैंने बताया था मार्केटर वालों को, तो आपको मार्केटर वाले को ही करना है। तो यहाँ पर आप लोग करेंगे, इसी पर क्लिक कर देंगे तो आपको ऐसा पेज ओपन दिखाई देगा। और यहाँ पर ओपन होने के पश्चात में आपको यहाँ पर एक बटन दिखाई देगा, गेट स्टार्टेड का बटन, इसी वाले पर आप लोग क्लिक कर देंगे। तो ये कुछ ही मिनटों में यह पूरा सेटअप स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर I understand वाले बटन पर क्लिक करेंगे। I understand पर क्लिक करने के पश्चात में बिगिन इंपोर्ट का बटन दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर बिगिन इंपोर्ट, इसी वाले पर क्लिक करेंगे। तो यह कुछ ही मिनटों में यह कंप्लीट हो जाएगा और पूरी की पूरी इंपोर्ट कर देगा और आपकी साइट का पूरा लुकअप ही बदल देगा। तो अभी तक साइट हमारा देख सकते हैं कि अभी तक ऐसा ही है, लेकिन उसे पूरा इंपोर्ट हो जाने के पश्चात मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसी साइट दिख रही है। तो दोस्तों अभी तक देखिए पूरा इंपोर्ट हो चुका है। अब मैं आपको साइट में लेकर चलता हूँ कैसा अभी ऐसा ही दिख रहा है, लेकिन दोस्तों इसी को मैं एक बार रिफ्रेश करता हूँ तो यह साइट देख सकते हैं कि इसकी पूरी की पूरी लुकअप ही चेंज हो चुकी है, जो कि आपके सामने है। यहाँ पर देख सकते हैं कि पूरी के पूरी साइट के जो यहाँ पर दिखाई देती है लुकअप, वो लुकअप पूरा का पूरा चेंज हो चुका है।
दोस्तों आपको पीछे अभी वहाँ जहाँ तक मैंने बताया कि जैसे कि आप थीम में क्या क्या कस्टमाइजेशन कर सकते हैं, अभी पूरा कस्टमाइजेशन बाकी है। लेकिन दोस्तों अभी मैं आपको बता देता हूँ कि अभी एक दिन बीत चुका है, यानी नाइट को शूट कर रहे थे, नाइट से सुबह हो चुकी है, तो मतलब कि एक दिन बीत चुका, हालांकि नाइट को रेस्ट लिए। फिर उसके बाद में अब आपको दिखाता हूँ कि थोड़ा सा डॉलर दिखा देता हूँ दोस्तों, ताकि आपका मोटिवेशन बन जाए और इसी मोटिवेशन की से ही लोग अर्निंग करते हैं और अर्न करने का प्रयास करते हैं। होता है क्या कि जैसे मैं आप ही रिफ्रेश कर देता हूँ, रिफ्रेश करने के पश्चात दिखाता हूँ। होता है दोस्तों कि जब भी मोटिवेशन की कमी होती है ना, किसी का अर्निंग देखते हैं तो हमें लगता है कि हम भी एक दिन करेंगे और कर ले जाएंगे, क्योंकि मैं इसी अर्निंग प्रूफ को, लोगों के अर्निंग प्रूफ देख देख कर देख देख करके आज मैं ये अर्निंग खुद कर पा रहा हूँ। यदि आप दूसरों का ही नहीं देखोगे तो कैसे खुद करोगे, कैसे आपको ट्रस्ट होगा। तो यहाँ पर देखेंगे, आज अभी देखेंगे मॉर्निंग का अभी छः चालीस हो रहे हैं, तो अभी पच्चीस डॉलर, अभी कल का एक सौ सैंतीस हो गया है। अभी कल कितना पता है, एक सौ पच्चीस पच्चीस पर शायद अपडेट किए थे या एक सौ सत्ताईस पर अपडेट किए थे। फिर ये चार आठ सौ अंठानवे यानी सात दिन में करीब नौ सौ नौ सौ डॉलर हो जाएंगे। आठ सौ अंठानवे देख सकते हैं, आठ सौ अंठानवे है, यानी कह सकते हैं कि नौ सौ ही। यदि नौ सौ सात दिन का ही जोड़ लेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ अट्ठे बहत्तर, करीब में बहत्तर हज़ार रुपये मात्र सात दिन में, यानी दिस मंथ यानी सत्ताईस सौ बीस डॉलर हो चुके हैं। और आज भी आज देखेंगे तो जो दिखाई दे रहा है यहाँ पर पेज भी और सब कुछ आप लोग देख सकते हैं, सात हज़ार आया हुआ है। कल का दिखा देता हूँ कल कितना आया था।
तो कल देखेंगे यहाँ पर पेज भी टोटल कितना आया हुआ था, छप्पन हज़ार। बस दोस्तों आप में भी होगा ऐसा, सब कुछ होगा यार, सब कुछ पॉसिबल है। बस थोड़ा सा मुझे वक्त दीजिए, मैं आपको धीरे धीरे सब कुछ सिखा दूंगा। आज दोस्तों मैं वेबसाइट बनाने बता रहा हूँ कैसे क्या क्या बनाया जाता है। तो दोस्तों मैं आपको पुनः लेकर चलता हूँ अपने इसी मोबाइल के स्क्रीन पर, आपको इसी जगह छोड़ा हूँ और इसी के आगे मैं आपको सब कुछ बताता हूँ। दोस्तों यहाँ पर अभी वेबसाइट थोड़ा सा बन चुकी है, अभी इसमें कुछ और कस्टमाइजेशन है जो कि मैं आगे आपको बता दूँगा। अभी दोस्तों आपको करना है क्या, कुछ पेजेस बनाने हैं। पेजेस बनाने के लिए दोस्तों यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है पहला टैब वाला पर क्लिक करेंगे। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है यहाँ पर टैब, ये, ये, इस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। जब यदि इंटरफेस सब कुछ चेंज हो जाएगा समझिएगा कि यहाँ पर बदल चुका है और यह जिस पर रहेगा वो वाला ऐसे सेलेक्ट रहेगा। अभी देखिए मैं लास्ट वाले पर करता हूँ तो ऐसे हो जाएगा, यहाँ पर ऐसे हो जाएगा, तो यानी समझ सकते हैं। यानी एक काटेंगे तो एक बार और क्लिक कर देंगे तो गुणित पर कट जाएगा। यदि एक टैब और जोड़ना चाहते हैं तो यहाँ जो प्लस का बटन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक कर लेंगे। दोस्तों यदि आप में ये नीचे वाला नहीं आ रहा होगा ना तो आपको करना क्या पड़ेगा, मैंने हालांकि कल बताया था, आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा दोस्तों। जैसे यहाँ पर दिए आप यहाँ पर रहेंगे ना तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा एक प्लस का बटन, इसी प्लस वाले बटन पर आप लोग क्लिक कर दीजिएगा। देखेंगे दोस्तों एक न्यू टैब आपको ओपन हो जाएगा यहाँ पर। अब आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पर जो आपको नंबर्स दिखाई देगा यानी ऐसे बॉक्स की तरफ दिखाई देगा, इसी बॉक्स पर आपको करना है क्या, क्लिक। क्लिक करने के पश्चात में दोस्तों अभी मैंने बताया कि यहाँ पर जो दिखाई दे रहा था अभी मैंने किस टाइम में था, तीन टैब था हमारे में ना, तो यहाँ वाले टैब में था। अब आपको ये ऐसे ऐसे करके दिखाई देगा बहुत ढेर सारे टैब। आपको क्या करना है कि कोई एक टैब को जोड़ लेना। जैसे अभी मैंने इस न्यू टैब है तो इसी को आपको करना है क्या कि इस पर सेलेक्ट करेंगे, ऐसे सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करने के पश्चात में ले आएंगे इसी में, इसी में लाने के पश्चात में छोड़ देंगे। देखेंगे चार टैब हो गया है। फिर अगेन क्लिक करेंगे, अगेन किसी पर भी आप लोग क्लिक कर दीजिएगा। देखेंगे यहाँ पर आपका कितना हो जाएगा, अब चार टैब हो जाएगा। तो आपको एक टैब रहेगा तब तो ये वाला, यदि आप में आपके मोबाइल में यदि एक टैब रहेगा, ओनली वन वन टैब रहेगा तो आप में ऐसा नहीं दिखाई देगा। यदि दो टैब हो जाएगा तो ये वाला जो बटन है ये वाला यहाँ पर शो होने लगेगा। तो चाहे जितनी भी आप टैब बढ़ा सकते हैं। हालांकि मैं दोस्तों यहाँ पर सबको कट कर देता हूँ, किसी की आवश्यकता नहीं है। अभी मेरे को तीन की आवश्यकता है, तो जैसे जैसे मैं आगे आवश्यकता पड़ती जाएगी मैं बनाता जाऊंगा। यहाँ पर दोस्तों आपको अपने वर्डप्रेस यानी अपना जो वर्डप्रेस है उसमें आ जाएंगे। आने के पश्चात में पेजेस को ऐड करना है तो यहाँ पर जो थ्री लाइन दिख रही है, थ्री लाइन वाले पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात में यहाँ जो पेज का बटन दिखाई देगा इसी पेज वाले पर आप लोग करेंगे क्या, क्लिक। जैसे ही दोस्तों, हालांकि मैं अभी क्लिक कर लिया हूँ तो इस कारण से मेरा नहीं क्लिक हो रहा है। एक मिनट मैं आपको थोड़ा सा एक मीडिया वाले पर क्लिक करें, एक मिनट में इसी पेज वाले पर आप लोग करेंगे क्या, क्लिक। क्लिक करने के पश्चात दोस्तों आपको कैसा पेज शो, शो होगा, ऐसा ही पूरा शो होने लगेगा। ये दोस्तों आपको ऑलरेडी पहले से ही हुए हैं, तो पहले से ही बने बनाए हैं। तो आपको करना क्या कि इसे, इस पेज को जितने भी दिखाई दे रहे हैं इनको सभी को डिलीट करना है। डिलीट करने के लिए यहाँ पर एक ट्रेस का बटन दिखाई देगा, ट्रेस वाले पर क्लिक करते चले जाएंगे तो आपका सब धीरे धीरे करके डिलीट हो जाएगा। तो ऐसे करके आपको सभी को डिलीट कर लेना है।
दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने सभी को डिलीट कर लिया। अब आपको करना है क्या कि एक न्यू पेज बनाना है। न्यू पेज बनाने के लिए यहाँ पर जो दिखाई देगा आपको ऐड न्यू वाले बटन पर क्लिक करेंगे, <clears throat> या तो दोस्तों यहाँ पर ही आप लोग जो थ्री लाइन पर क्लिक करने के पश्चात में यहाँ पर ऐड न्यू वाले बटन पर क्लिक करेंगे। दोनों जगह से क्लिक करेंगे आप लोग एक ही जगह पहुँचेंगे। चलिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पर ऐड न्यू वाला बटन दिखाई दे रहा है, इसी वाले बटन पर क्लिक करके ऐड न्यू करता हूँ। अभी आपको यहाँ पर पेज को ऐड करना है। अब यहाँ पर लिख देंगे, पहला पेज बना लेंगे कॉन्टैक्ट, यानी जो भी लोग आपसे कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं वो लोग यहाँ पर इस पेज को भरेंगे, इस फॉर्म को भरेंगे। कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट भरने के पश्चात में लिखने के पश्चात दोस्तों अब आप यहाँ पर कॉन्टैक्ट फॉर्म एक भरेंगे। कॉन्टैक्ट फॉर्म भरने के लिए मैं आपको एक प्लगइन इंस्टॉल करवाया था, अभी मैं दिखाता हूँ। जैसे दोस्तों इसको मैं अपडेट कर लेता हूँ। यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है पब्लिश वाला बटन, हालांकि यहाँ पर दोस्तों दोस्तों जो दिखाई दे रहा है पब्लिश वाला, पब्लिश वाले पर क्लिक कर दीजिएगा। अभी एक प्लगइन की आवश्यकता पड़ेगी जो कि कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन, जो कि मैंने आपको कुछ टाइम पहले आ, इंस्टॉल करवाया था, उसी प्लगइन की सहायता पड़ेगी। तो कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन पर आपको जाना पड़ेगा। इस जाने के लिए दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर जो थ्री लाइन दिखाई दे रही, थ्री लाइन वाले पर क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के पश्चात में आपको या यदि प्लगइन अभी इंस्टॉल नहीं करे होंगे कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन, तो यहाँ से आप लोग प्लगइन को इंस्टॉल कर लीजिएगा। हालांकि दोस्तों मैंने अभी कुछ ही समय पहले आपको वो प्लगइन इंस्टॉल करके बताया था। तो आप में भी दोस्तों यहाँ पर कॉन्टैक्ट का एक बटन दिखाई दे रहा होगा, इसी पर आप क्लिक करेंगे। यदि प्लगइन इंस्टॉल नहीं किए होंगे तो कर लीजिएगा प्लगइन को, तभी दिखाई देगा कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन के नाम से। तो मैंने इंस्टॉल कर लिया, तो जिस कारण से मैं नहीं बार बार इंस्टॉल करूँगा। हालांकि मैंने पीछे बताया था कैसे इंस्टॉल करना है कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन को। यहाँ पर करने के पश्चात में यहाँ जो कॉन्टैक्ट फॉर्म दिखाई दे रहा है इसी वाले पर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के पश्चात में दोस्तों यहाँ पर एक पेंसिल का आइकन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो ऐसा ओपन हो जाएगा। ओपन होने के पश्चात में आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है इसी पर आप लोग को टाइप करना है। टाइप करने के पश्चात में यहाँ पर आप लोग कॉपी कर लेंगे। ध्यान समझ गए ना, यहाँ पर कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के पश्चात में दोस्तों वही पुनः थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे। थ्री लाइन पर क्लिक करने के पश्चात में जो यहाँ पर पेजेस दिखाई दे रहा है, पेज दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कर लेंगे। आपको दोस्तों मैं एकदम बारीकी से बता रहा हूँ, जैसे बता रहा हूँ दोस्तों आप लोग हूबहू करेंगे। यहाँ पर दोस्तों देखेंगे मैंने अभी कॉन्टैक्ट वाला पेज बनाया था, तो एक बार मैं इसे पुनः एडिट कर लेता हूँ। इस पर क्लिक करेंगे तो एडिट हो जाएगा। होने के पश्चात दोस्तों आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पर आ जाएंगे। आने के पश्चात में आप उसे पेस्ट कर देंगे। ऐसे उंगलियों को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर पेस्ट वाला बटन आ जाएगा, तो पेस्ट आप लोग इसे कर लेंगे। करने के पश्चात में दोस्तों आप लोग अभी पब्लिश कर चुके थे, लेकिन अभी थोड़ा सा इसमें एडिट किए हैं, तो जिस कारण से बोल रहा है कि अपडेट करने के लिए, तो यहाँ पर आप, आप लोग अपडेट कर देंगे।
अपडेट करने के पश्चात दोस्तों आपको यहाँ पर दिखाई देगा, ऐसा दिखाई देगा। अभी देखना है क्या कि यह हम अपडेट कर चुके थे, हमारा कैसा दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर प्रीव्यू चेंज दिखाई दे रहा है बटन, इसी वाले पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर प्रीव्यू चेंज पर क्लिक करने के पश्चात आपको दिखाई दे रहा है एक कॉन्टैक्ट फॉर्म, यानी जो भी लोग आपसे कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं पहले अपना नाम भरेंगे, अपना ईमेल भरेंगे, आपसे किस लिए बात करना चाहते हैं और उनका क्या मैसेज यहाँ पर भरने के पश्चात में नीचे एक दिखाई देगा सबमिट का बटन, आप सबमिट कर देंगे तो आपके ईमेल एड्रेस पर उनका मैसेज आपके मोबाइल पर आ जाएगा। तो यहाँ पर ये हुआ। अब चलिए इस पुनः उसी पेज पर चलता हूँ। जाने के पश्चात दोस्तों अब यहाँ पर आपको अलग-अलग पेज को पुनः फिर से ऐड करना है। जैसे कि मैंने अभी कॉन्टैक्ट का फॉर्म भरा है, अब यहाँ पर आपको डालना है अबाउट अस का। तो अबाउट अस के लिए यहाँ पर जो ऐड न्यू का बटन दिखाई दे रहा है, ऐड न्यू वाले बटन पर क्लिक करेंगे। अबाउट के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, A B O U about us लिख सकते हैं या तो अबाउट ही लिख करके छोड़ दीजिएगा। यहाँ पर लिखने के पश्चात में आपको करना क्या पड़ेगा कि यहाँ पर जो भी है अपने बारे में सब कुछ लिख देना है कि मैंने ये वेबसाइट क्यों बनाया और इस वेबसाइट पर मैं क्या दूंगा, सब कुछ यहाँ पर आप लोग लिख दीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर मैंने कुछ ऐड कर लिया। हालांकि दोस्तों मैं अपने दूसरे कॉन्टैक्ट दूसरे अबाउट अस से मैंने दूसरे अपनी वही वेबसाइट से दूसरी वेबसाइट से निकाल करके यहाँ पर डाल दिया है। दोस्तों आपको करना है क्या कि इसमें लिखना है क्या, अपना नाम लिख देना है और आप अपने भी blogging में कितने साल से आए हुए हैं इसके बारे में लिख देना है। लिखने के पश्चात दोस्तों आपको कुछ भी नहीं करना है। जैसे कि आप इस किस फील्ड में लिखते हैं, जैसे इंटरटेनमेंट, टेक और एजुकेशन, या तो तीनों बारे में लिखते हैं तो बता दीजिएगा कि मैं दोस्तों इस अपनी वेबसाइट में थे मतलब एजुकेशन, इंटरटेनमेंट और जो भी है उसके बारे में लिखता हूँ। यदि आप लोग को पढ़ना अच्छा लगता है और आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट को विजिट करके पढ़ सकते हैं। और आप ये भी लिख सकते हैं आप कहाँ के रहने वाले हैं, कैसे रहने वाले हैं, सब कुछ अपना जो भी मेंशन करना रहेगा इस जो अबाउट अस है, अबाउट अस में लिख देंगे। लिखने के पश्चात दोस्तों थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा पब्लिश, जो कि मैं आपको बार बार दिखा रहा हूँ। तो आपको पब्लिश वाला बटन इसी जगह दिखाई देगा। आपको दोस्तों अभी शुरुआत में लग रहा होगा कि कैसा है, क्या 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 दिखा रहे हैं, तो आपको कुछ भी घबराने वाली ज़रूर बात नहीं है। आप इसे देखते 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 इतनी बार देख लेंगे ना कि आपको एकदम अच्छा लगने लगेगा। तो यहाँ पर जो दो कट कर लीजिएगा, ऊपर दिखाई दे रहा बार बार। तो दोस्तों आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अभी दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ प्रीव्यू चेंज करके। यहाँ पर जो दिखाई देगा रहा है प्रीव्यू चेंज, यानी आपका कैसे आप लोग जो अभी लिखा है कैसे दिखाई देगा। दोस्तों आपको यहाँ पर ऐसा ही सेम टू सेम दिखाई देगा, जो कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। हालांकि दोस्तों यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है सेलेक्ट हो गया कुछ और, तो इसको मैं सही कर लेता हूँ, सही हो गया। इस तरीके से आप लोग कर सकते हैं, अबाउट का पेज बना सकते हैं। आप अपने बारे में बहुत ही अच्छे तरीके से लिख दीजिएगा। फिर दोस्तों यहाँ पर जो थ्री लाइन दिखाई दे रही है, थ्री लाइन वाले पर क्लिक करेंगे। थ्री लाइन वाले पर क्लिक करने के पश्चात में दोस्तों यहाँ पर ऐड न्यू वाला बटन पे इस पर भी क्लिक कर सकते हैं। या तो मैंने आपको बार बार बता रहा हूँ, हर बार बता रहा हूँ दोस्तों कि आपको घबराने वाली ज़रूरत नहीं है कि आप कहाँ कहाँ से करेंगे पेज को नया ऐड करेंगे, तो या तो आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे, दोनों आप सेम जगह पहुँचेंगे। दोस्तों मैं यहाँ पर ऐड न्यू वाले पर क्लिक करता हूँ। अब दोस्तों आपको दो पेज बन चुके, अब तीसरा पेज बनाने जा रहा हूँ।
दोस्तों आपको सर्च करना है क्या, privacy policy generator dot net कर लीजिएगा, डॉट नेट या नेट भी कर सकते हैं, तो डॉट नेट सर्च करिए, क्योंकि दोस्तों इसके आप देखेंगे कि बहुत ढेर सारी वेबसाइट आपको स्पॉन्सर्ड की तरफ, यानी यहाँ पर जो यहाँ पर देख रहा है गूगल ऐड के लगा करके सबसे ऊपर कर रहे हैं, लेकिन ये सब वेबसाइट पर आपको नहीं जाना है। आपको जाना है क्या कि यहाँ पर जो दिखाई दे रहे privacy policy template dot net, यानी इसी वेबसाइट पर आपको जाना है। या तो आपको थोड़ा सा नीचे दिखाई देगी तो इस पर आप लोग नीचे स्क्रॉल करके जा सकते हैं। यहाँ पर आने के पश्चात में दोस्तों आप लोग यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको करना है क्या कि योर कंपनी, यानी अपनी कंपनी का नाम लिखना है, योर वेबसाइट का नाम, अपनी वेबसाइट का नाम लिखना है, जो कि टेक शुभम, टेक फैक्ट था शायद ना, नहीं फैक्ट शुभम था, और अपनी वेबसाइट का यूआरएल देना है। दोस्तों कंपनी में नाम क्या लिखेंगे, कंपनी में आप कुछ भी नाम लिख सकते हैं, या तो अपनी जो वेबसाइट का नाम है उसी वेबसाइट को लिख देंगे। दोस्तों जैसे देखेंगे यहाँ पर मैंने भर दिया, जैसे कि यहाँ पर देखेंगे तो योर कंपनी नेम यानी फैक्ट शुभम ही डाल दिया। जैसे आप अपनी वेबसाइट का नाम डाल दीजिएगा और यहाँ पर वेबसाइट का नाम यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है वेबसाइट का नाम सेम डाल देंगे और यहाँ पर अपनी वेबसाइट का यूआरएल को पेस्ट कर देंगे। यूआरएल का कॉपी करना आप लोग जानते ही हैं, जैसे कि मैं बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर आने के पश्चात आप लोगों को दिखाई देगा, यहाँ पर, यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात दोस्तों यहाँ पर एक कॉपी का बटन दिखाई देगा, कॉपी कर लेंगे तो यह आपका यूआरएल देखेंगे यहाँ पर आपका कॉपी हो चुका है। आपको लाना है कहाँ पर, इसको पेस्ट कर देना है। यहाँ पर लाएंगे, लाने के पश्चात इसी जगह आपको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के पश्चात दोस्तों यहाँ पर जो नेक्स्ट वाला बटन दिखाई दे रहा है, नेक्स्ट वाले पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट वाले पर क्लिक करने के पश्चात में आपको पूछेगा कि आप किस कंट्री के हैं, तो यहाँ पर जो कंट्री है कंट्री को भर लेना। जैसे दोस्तों मैं अभी इंडिया में हूँ तो इंडिया को मुझे सेलेक्ट कर लेना। थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे जी एच आई, तो यहाँ पर आपको इंडिया दिखाई देगा, इंडिया को सेलेक्ट कर लेंगे। आप किस प्रदेश के हैं, आप उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, कहाँ जहाँ के हैं तहाँ को सेलेक्ट कर लेना। जैसे मैं उत्तर प्रदेश के, और यहाँ पर अपना जो ईमेल एड्रेस है ईमेल एड्रेस को डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने ईमेल एड्रेस को सेलेक्ट कर लिया, क्लिक कर लिया, लिख दिया है। करने के पश्चात में generate my privacy policy button पर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे यहाँ पर आपका जो सब कुछ यहाँ पर जनरेट होना स्टार्ट हो जाएगा। आपको कुछ भी नहीं करना, जो यहाँ पर नीचे दिखाई दे रहा है सेकेंड वाला कॉपी टेक्स्ट टू क्लिपबोर्ड, इसी वाले पर क्लिक करेंगे तो ये जितना भी लिखा है यहाँ पर जितना भी, ये सभी के सभी क्या हो जाएंगे, कॉपी हो जाएंगे। कॉपी होने के पश्चात में मैं अपने वर्डप्रेस में आता हूँ जहाँ पर मैंने अभी छोड़ा था। शायद एक मिनट पुनः फिर से ये पेज को रिलोड कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर पुनः अपने पेज पर आ गया हूँ। आने के पश्चात में आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पर टेक्स्ट वाला है, इसी जगह जो है सब कुछ आपको करना है क्या, पेस्ट कर देना है। आपको इसे नहीं देखना है क्या क्या लिखा गया है दोस्तों, बस पेस्ट करेंगे। पेस्ट करने के पश्चात में दोस्तों यहाँ पर आप अभी कौन सा पेज बनाए हैं ध्यान से समझ लीजिएगा। अभी प्राइवेसी पॉलिसी का पेज बना हुआ है तो यहाँ पर लिख देंगे क्या, privacy policy, P R I V A privacy policy, P O L S I, privacy policy लिखने के पश्चात आप लोग नीचे स्क्रॉल करेंगे और नीचे स्क्रॉल करने के पश्चात में एक पब्लिश का बटन दिखाई देगा, पब्लिश वाले बटन पर क्लिक करेंगे।
दोस्तों जैसे यह पब्लिश हो जाएगा, पब्लिश होने के पश्चात हम देखेंगे कैसा दिख रहा है। तो आप देखने के लिए, आपको देखने के लिए दोस्तों कुछ भी नहीं करना होगा। यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है, एक मिनट, यहाँ पर जो दिखाई देगा हमेशा प्रीव्यू चेंज, यानी प्रीव्यू चेंज पर आप लोग क्लिक करेंगे तो आपको दिखाई देने लगेगा कैसा आपका दिखाई दे रहा है। हालांकि दोस्तों यहाँ पर देखेंगे तो कुछ मिस्टेक हो गई है, यहाँ पर जो मैंने ध्यान नहीं दिया, यहाँ पर ऐसे ऐसे करके आ रहा है, तो इसको सही करते हैं अभी। दोस्तों देखेंगे यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है, यहाँ पर जो देखेंगे एच वन दिखाई दे रहा है, ऐसे ऐसे करके दिखाई दे रहा है, जो कि आपको एकदम फॉन्ट सही सही नहीं दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर मुझसे मिस्टेक क्या हुई दोस्तों कि यहाँ पर मैं इसे पुनः हटा देता हूँ। आपको अभी मैं जैसे बता रहा हूँ उसको कर लेना। हटाने के पश्चात मैं हटा देता हूँ इसे। हटाने के लिए सबसे पहले इस पर कट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। मैंने यहाँ पर ध्यान से देखिएगा दो बटन दिखाई देता है, एक विजुअल दिखाई दे रहा है, एक टेक्स्ट वाला। तो आपको करना था क्या, टेक्स्ट वाले पर क्लिक करके करना था। जैसे कि मैं यहाँ टेक्स्ट वाले पर क्लिक करता हूँ, अब उसे पुनः पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पर उंगलियों को प्रेस करेंगे, पेस्ट का बटन आ जाएगा, पेस्ट करेंगे। पेस्ट करने के पश्चात जो नीचे दिखाई दे रहा है यहाँ पर अपडेट वाला, अपडेट वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के पश्चात आपको दिखाता हूँ कैसा दिखाई दे रहा है। यहाँ पर प्रीव्यू चेंज वाले पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों देख सकते हैं कि प्रीव्यू चेंज पर क्लिक करने के पश्चात में यह किस तरीके से कितना अच्छा अब दिखाई देने लगा है। सब कुछ यहाँ पर जो एच वन बहुत ही अजीब दिख रहा था, लेकिन अब देख सकते हैं कि आप लोगों को बहुत ही अच्छा खासा दिखाई दे रहा है। आ, दोस्तों यह पेज एक तैयार हो गया। अब एक पेज आप पेज आपको ऐड करना है, जो कि ऐड न्यू वाले बटन पर क्लिक करेंगे। तो अभी आपको ऐड करना है क्या, टर्म एंड कंडीशन। ध्यान से देख लीजिएगा, T E R term and condition and condition C O condition, term and condition का पेज आपको ऐड करना है। तो टर्म एंड कंडीशन के लिए लिखने के लिए आप लोग करेंगे क्या, यहाँ पर आ जाएंगे, ध्यान से समझिएगा। अब आपको एक इसको भी जनरेट करना है तो आप लोग गूगल में आ जाएंगे अलग टैब में। अलग टैब में आने के पश्चात यहाँ पर डाल देंगे T E R term and condition generator डाल देंगे। आने के पश्चात में दोस्तों एक टर्मली का स्पॉन्सर्ड कर रहा है, उसको नहीं देखना है आपको। ऐसा लोगो रहेगा term and condition generator dot net या तो सर्च कर सकते हैं, तो यही आएगा। इसी पे आपको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात में पुनः वही सब कुछ जो पिछले वाला था उसी को भरना है।
दोस्तों मैंने यहाँ पर सब डिटेल्स को भर दिया, जैसे कि आपकी वेबसाइट का नाम क्या है, कंपनी का नाम यानी वेबसाइट का नाम ही डाल दीजिए। यहाँ पर डॉट कॉम लगाया उसे हटा देता हूँ। फैक्ट शुभम यानी इसको थोड़ा सा स्पेस दे देता हूँ बीच में, या तो नहीं आप चाहे जो भी लिख सकते हैं। यहाँ पर आने के पश्चात अपना यू आर एल दे देना कॉपी करके, जो कि मैंने पीछे बताया था। अब आप यहाँ पर जो दिखाई देगा नेक्स्ट वाला, नेक्स्ट वाले पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात में आप जिस भी कंट्री के उस कंट्री को सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे दोस्तों आप इंडिया के हैं, हम भी इंडियन हैं, तो इंडिया वाले को सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे मेरा इंडिया यहाँ पर है। अब आपको जो भी स्टेट के हैं उसको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के पश्चात में आप अपना यहाँ पर ईमेल एड्रेस को डालेंगे। ईमेल एड्रेस डालने के पश्चात में यहाँ पर दिखाई देगा generate my term and condition, इसी पर आपको करना है क्या, क्लिक। जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ ही समय में जनरेट करके दिखाई देगा। आपको करना है क्या, यहाँ पर दो कॉपी करने के बटन दिखाई देगा।
एक यहाँ पर पहला जो दिखाई दे रहा है और एक यहाँ पर दूसरा कॉपी टेक्स्ट टू क्लिपबोर्ड। तो आपको करना है क्या, यहाँ पर कॉपी टेक्स्ट टू क्लिपबोर्ड वाले पर ही क्लिक करना है। जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे तो पूरा कॉपी हो गया। अब मैं आपको अपने वर्डप्रेस में ला कर आता हूँ। यहाँ पर दोस्तों देखेंगे मैं न्यू न्यू पेज ओपन किया हूँ, तो मैं इसी आसानी के लिए किया हूँ, नहीं तो आप लोग बार बार बदलेंगे तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। दोस्तों यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है अभी या तो विजुअल या तो टेक्स्ट, हमेशा दोस्तों विजुअल पर होता है करके लिखा जाएगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पर दोस्तों कुछ या कोडिंग के रूप में आ रहा है, तो जिस कारण से मुझे टेक्स्ट वाले में करके क्लिक करना पड़ रहा है। तो दोस्तों यदि आप इसी टेक्स्ट वाले पर क्लिक करेंगे, टेक्स्ट वाले क्लिक करने के पश्चात में यहाँ पर आएंगे, आने के पश्चात में यहाँ पर थोड़ा सा उंगलियों को प्रेस करेंगे, इसे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के पश्चात आप थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करते हुए आपको यहाँ पर पब्लिश का बटन दिखाई देगा, इसी पब्लिश वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप फिर इसे देखना चाहते हैं कि ये कैसा दिख रहा है, तो प्रीव्यू वाले चेंज वाले बटन पर क्लिक करके आप लोग बहुत ही अच्छे तरीके से इसे पूरा का पूरा सिस्टम को देख सकते हैं क्या क्या लिखा गया है। हालांकि इसे पढ़ना नहीं है, बस ऐसे लिख दिया जाता है ताकि आपको एडसेंस का अप्रूवल मिलने में बहुत ही आसानी हो। अभी दोस्तों एक पेज और बचा हुआ है जिसका नाम है डिस्क्लेमर। तो डिस्क्लेमर, डिस्क्लेमर के लिए दोस्तों आपको पुनः उसी में आ जाता हूँ। आने के पश्चात में यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है ऐड न्यू का बटन, ऐड न्यू वाले बटन पर क्लिक करेंगे। ये वर्डप्रेस ऐड न्यू वाले बटन पर क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर डाल दीजिएगा disclaimer, D I S C L disclaimer डालने के पश्चात में आप लोग पुनः न्यू टैब में आ जाएंगे, या तो ये वाला है तो इसे कट कर दीजिएगा, इसका कोई अब काम नहीं रह गया है। तो यहाँ पर डिस्क्लेमर वाले पर आ जाएंगे, यहाँ पर सर्च करेंगे क्या, disclaimer generator, D I S disclaimer generator, G E N E R A T O R, disclaimer generator डाल देंगे। हालांकि थोड़ा सा स्पेस दे सकते हैं या तो उसी में लिख सकते हैं। डिस्क्लेमर जनरेटर डालने के पश्चात में हमेशा आपको जो डॉट नेट दिखाई देगी वेबसाइट, उसी पर जाना है, डिस्क्लेमर जनरेटर डॉट नेट, इसी वाले पर क्लिक करना है। तो हो सकता है दो तीन मतलब कि लाइन के नीचे दिखाई देगी तो उसी को खोल देना। सेम टू सेम प्रोसेस को आपको पुनः यहाँ पर दोहराना है। ये भरने के पश्चात जो नीचे दिखाई देगा टेक्स्ट नेक्स्ट वाला, दोस्तों ये सब करना बहुत ही आसान है। दोस्तों मैं आपको बहुत ही आसानी से बता दे रहा हूँ। यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर अफगानिस्तान है तो अपना कंट्री, हर बार वही प्रोसेस सेम प्रोसेस को, लेकिन मैं दोस्तों वीडियो को कट नहीं कर रहा हूँ ताकि आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ जाए कि हमें करना क्या क्या है। और यहाँ पर अपने कंट्री को सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे अरे अपने स्टेट को सेलेक्ट कर लेंगे, एक उत्तराखंड हो गया क्या, उत्तर प्रदेश। और यहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस को डाल देंगे। ईमेल एड्रेस डालने के लिए मैं अपने चले जाता हूँ यहाँ मोबाइल में, और इनका ईमेल एड्रेस यही है, तो मैं इसी को बार-बार कॉपी करके अपने ईमेल एड्रेस में डाल रहा हूँ। हालांकि यह दोस्तों एक मेरे आपके ही जैसे सब्सक्राइबर है जो कि इनका इन्होंने बताया कि भैया मेरा बना दीजिए, तो मैं इनका पूरा पूरा एक वेबसाइट बना रहा हूँ। तो सोचा कि वीडियोस भी बना दूँ ताकि आपको भी समझ में आ जाए। यदि दोस्तों आपको कहीं पर भी कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो आ, हमसे ज़रूर कॉन्टेक्ट कर लीजिएगा, मैं आपकी पूरी हेल्प कर दूँगा।
और आपको यदि पूरी वेबसाइट ही बनवानी हो तो फिर भी बता दीजिएगा, मैं बना दूंगा। हालांकि दोस्तों इनका वेबसाइट जो मैं फ्री ऑफ कॉस्ट में बना रहा हूँ, यदि आप भी बनवाना चाहते हैं तो बनवा सकते हैं। लेकिन दोस्तों मेरा वैसे चार्जेस रहता है, थोड़ा बहुत चार्ज रहता है, लेकिन यदि आप थोड़ा सा फाइनेंशियल कंडीशन से सही नहीं होंगे तब मैं बना दूंगा, ऐसी बात नहीं है। लेकिन यदि आप देने योग्य होंगे तो दे दीजिएगा, ज़्यादा बेहतर रहेगा यार, मेरे को भी थोड़ा सपोर्ट हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों क्योंकि मैं जब शुरुआत किया था तो मुझे बहुत ही ज़्यादा ये हार्ड लग रहा था, जिस कारण से मैं सोचता हूँ कि यार जो लोग भी यदि नहीं बना पा रहे हैं, वेबसाइट ही नहीं बना पा रहे हैं, तो आगे का प्रोसेस करेंगे क्या, कैसे पोस्ट लिखेंगे। तो अभी वेबसाइट बना लेंगे तो डायरेक्ट आप पोस्ट लिखने शुरुआत करेंगे और पोस्ट लिखते हुए आगे बढ़ जाएंगे, नहीं तो वेबसाइट ही नहीं बनाने आएगा और ये सोचते रह जाएंगे कि मुझे वेबसाइट ही नहीं बनाने आती तो मैं पोस्ट कैसे लिखूंगा, क्या होगा, तो अगला स्टेप आ ही नहीं पाएंगे। जिस कारण से मैं उनकी वेबसाइट बना देता हूँ तो वो ऑलरेडी पोस्ट लिखने लगते हैं और एक दिन धीरे धीरे सब कुछ वो जान जाते हैं। तो आप भी बनवाना चाहते हैं तो बनवा सकते हैं। जनरेट वाले पर क्लिक करके जनरेट वाले बटन पर आप लोग क्लिक कर दीजिएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर क्लिक हो गया। आप फिर वही मैं बता रहा हूँ, कॉपी टेक्स्ट टू क्लिपबोर्ड वाले बटन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात में मैं आपको अपने उसी में पेज में आ जाता, अपने वर्डप्रेस में आ जाता हूँ। आने के पश्चात आप लोग यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर दो रहेगा, फिर से मैं बताता हूँ, यहाँ विजुअल रहेगा और यहाँ पर एक टेक्स्ट रहेगा। टेक्स्ट वाले पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा इंटरफेस ऐसा दिखाई देगा, ठीक है, ये सब ऐसा दिखाई देगा वही। लेकिन विजुअल पर रहेगा तो विजुअल पर आपको कुछ अलग सा नहीं दिखाई दे रहा है, यहाँ पर बोल्ड इटैलिक ये सब चीज़ें दिखाई दे रही हैं। हालांकि दोस्तों मैं टेक्स्ट वाले पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के पश्चात मैं इसे पुनः पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करके आना है और यहाँ पर एक बटन दिखाई देगा पब्लिश वाला, इसी पब्लिश वाले पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा। अब मैं इसे दिखाना चाहता हूँ कैसा दिखाई दे रहा है, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं। देखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप लोग जानते हैं कि यहाँ पर जो प्रीव्यू चेंज है इसी वाले पर क्लिक करेंगे तो आपको दिखाई देने लगेगा कि आपका कैसा यह दिख रहा है। दोस्तों अभी तक आपके सभी पेज बन चुके हैं। अब आप दोस्तों आपको करना क्या पड़ेगा, कुछ आपको कैटेगरी बनाना पड़ेगा। कैटेगरी बनाने के लिए वही थ्री डॉट वाले पर थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे। थ्री लाइन पर क्लिक करने के पश्चात में अभी मैं पोस्ट नहीं लिखना बता रहा हूं दोस्तों, यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है पोस्ट वाला, इस पर थोड़ा सा टाइप करेंगे। टाइप करने के पश्चात में आपको दिखाई देगा यहाँ पर ऑल पोस्ट, यहाँ पर ऐड न्यू पोस्ट, यानी पोस्ट जब लिखना होगा तो मुझे ऐड न्यू पोस्ट पर क्लिक करके वहाँ से पोस्ट लिखने शुरुआत कर दूंगा। लेकिन दोस्तों मुझे अभी कुछ कैटेगरी बनाना है, तो जिस कारण से मुझे कैटेगरी वाले बटन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर मैं कुछ कैटेगरी को बना लेता हूँ। जैसे कैटेगरी का नाम क्या डाल देता हूँ, पहला वाला डाल, डाल देता हूँ एजुकेशन। जैसे कि इन्होंने बताया था कि मल्टी निश में मेरा साइट रहेगा, तो एजुकेशन वाले पर क्लिक करके यहाँ पर नीचे जो दिखाई दे रहा है ऐड न्यू कैटेगरी, इस पर क्लिक कर दूंगा। इनका देखेंगे नीचे एक, अ, एजुकेशन वाला कैटेगरी क्रिएट हो चुका है। अब दोस्तों एक और कैटेगरी हमें क्रिएट करना है, तो इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, ऐड न्यू कैटेगरी वाले बटन पर क्लिक करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पर आपको नाम क्या क्या देना होगा, जैसे मैं दे देता हूँ कि एजुकेशन हो गया, entertainment, E N T E R entertainment, entertainment डालने के पश्चात में ऐड न्यू वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों नीचे दिखाई देगा आपका एजुकेशन हो गया, एंटरटेनमेंट हो गया। अब दोस्तों एक और मैं देना चाहता हूँ कैटेगरी जिसका नाम है टेक।
टेक्नोलॉजी लिख सकते हैं आप, टेक लिख करके ऐड न्यू वाले पर, यानी टेक की भी हमेशा जो भी टेक का अपडेट रहेगा यहाँ पर देते रहेंगे। टेक का ऐड हुआ कि नहीं, एक बार क्लिक करता हूँ तो देखेंगे दोस्तों टेक का ऐड हो गया है। अब बता इनका एक और डाल देता हूँ न्यूज़। न्यूज़ डालने के पश्चात में ऐड वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर देखेंगे दोस्तों न्यूज़ हो गया। यदि जो भी कैटेगरी डिलीट करना चाहते हैं दोस्तों तो यहाँ पर आपका जो बटन दिखाई दे रहा है डिलीट वाले बटन पर क्लिक करके इसको आप डिलीट कर सकते हैं।
दोस्तों आपकी कैटेगरी बन चुकी है, पेजेस बन चुकी है, लेकिन आपकी वेबसाइट में लेकर चलता हूँ। दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो ना ही यहाँ पर मेन्यू वाले पे जो थ्री डॉट दिखाई दे रहा है, यहाँ पर क्लिक करने के पश्चात में आपका कुछ भी ओपन नहीं हो रहा है, ना ही ऊपर कैटेगरी। यहाँ पर दोस्तों जो भी है कैटेगरी शो होनी चाहिए। और नीचे जो दिखाई दे रहा है फुटर बार में, फुटर बार में आपका जो पेज है पेज भी नहीं दिखाई दे रहा है। जैसे दोस्तों प्राइवेसी पॉलिसी दिख रही है, टर्म और कॉन्टैक्ट, ये दोस्तों को वर्क भी नहीं करे। जैसे दोस्तों कॉन्टैक्ट वाले क्लिक करेंगे ये कोई भी पेज वर्क अच्छे से नहीं करेगी दोस्तों। तो आप लोगों को यहाँ पर जो फुटर है, फुटर बार में आपको लगाना है क्या पेजेस को लगाना है। और जो यहाँ पर प्राइमरी मेनू है, यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है प्राइमरी मेनू ऊपर दिखाई देगा, इसमें आपको क्या लगाना है, पेजेस को ऐड और कैटेगरी को ऐड करना। तो वो कैसे ऐड करना मैं आपको वो बताता हूँ। सबसे पहले अपनी वेबसाइट में आ जाएंगे। आने के पश्चात में आपको यहाँ पर आएंगे। आने के पश्चात दोस्तों यहाँ पर एक आपको प्लगइन इंस्टॉल कर लीजिएगा जिसका नाम है क्लासिक विडजेट। तो प्लगइन इंस्टॉल करने के लिए मुझे एक प्लगइन की आवश्यकता पड़ी, तो यहाँ पर प्लगइन वाले पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के पश्चात में आप डायरेक्ट ऐड न्यू वाले बटन पर भी क्लिक करके आप लोग उसे सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर आ जाएंगे दोस्तों क्लासिक एडिटर तो मैंने पहले ही इंस्टॉल कर लिया था। देखते हैं यहाँ पर शो दिखाई देता है नहीं। हाँ, यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे नीचे आएंगे तो यानी क्लासिक विजिट दिखाई देगा, इसे इंस्टॉल कर लेंगे दोस्तों। या तो आप लोग करेंगे क्या, यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है यहाँ पर क्लासिक विजिट को सर्च कर लेंगे। हालांकि दोस्तों मेरे में यहाँ पर ही दिखाई दे रहा है तो मैं यहाँ पर से इंस्टॉल और इसे एक्टिवेट कर लेता हूँ। दोस्तों यह इंस्टॉल और एक्टिवेट हो चुकी है। अब दोस्तों मैं अपने फुटर बार में और प्राइमरी मेन्यू यानी हेडर में आपको वही कैटेगरी और पेज को ऐड करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आ जाएंगे, थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे। थ्री लाइन वाले पर क्लिक करने के पश्चात में आपको यहाँ पर अपीयरेंस दिखाई देगा। अपीयरेंस वाले पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ती-, तीन चीज़ दिखाई देगी। एक आपको थीम दिखाई देगा, कस्टमाइजेशन दिखाई देगा, विड्थ दिखाई देगा, मेनू दिखाई देगा, जनरल प्रेस यानी एडिटर, सब कुछ दिखाई देगा दोस्तों। तो आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है विड्थ वाला बटन, इसी वाले पर आप लोग क्लिक करेंगे या तो मेन्यू वाले पर क्लिक करेंगे। विड्थ वाले पर क्लिक करने के पश्चात में दोस्तों यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर आने के पश्चात में, सॉरी दोस्तों यहाँ पर गलत मैं आ गया, आपको क्लिक करना है यहाँ पर अपीयरेंस। अपीयरेंस में आपको यहाँ पर जो मेनू वाला दिखाई दे रहा है बटन, यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है दोस्तों मेनू वाले, मेनू वाले पर क्लिक करना है।
दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के पश्चात में यहाँ पर देखेंगे तो यानी यहाँ पर ऑलरेडी सेलेक्ट है फुटर बार, तो यानी इसे सेलेक्ट रहने देना है। सेलेक्ट रहने के पश्चात दोस्तों आपको यहाँ पर करना है क्या कि जो दिखाई दे रहा है डिस्क्लेमर ये सब आपको करना है क्या, ऐड कर लेना है। दोस्तों यहाँ पर आप जो दिखाई दे रहा है यहाँ मोस्ट रिसेंट वाले पर आपको दिखाई दे रहा है, या तो व्यू ऑल पर करके इसे सेलेक्ट कर लेंगे। लेकिन दोस्तों आप लोग अभी देखे हैं क्या कि इसमें दिखाई दे रहा होगा, जैसे कि आपकी वेबसाइट में लेकर चलता हूँ, एक मिनट किधर है वेबसाइट, हाँ यहाँ पर लेकर आएंगे तो यहाँ पर जो जो दिखाई दे रहा था पहले से ही कुछ कैटेगरियाँ दिखाई दे रही थी। हालांकि मैं दोस्तों यहाँ पर अपडेट करता हूँ, अभी मैंने चेक किया था जिस कारण से मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। एक मिनट में इसे अपडेट करता हूँ। अपडेट करने के पश्चात में दोस्तों जो दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पर तीन ठो दिखाई दे रहा है, इसको पहले तीनों पेज को हटाना पड़ेगा। हटाने के लिए दोस्तों आपको मैंने अभी बताया था कि यहाँ पर जो दिखाई दे रही है, यहाँ पर व्यू ऑल करके देखेंगे तो यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है इसको आप सभी को सेलेक्ट कर लेंगे। लेकिन दोस्तों वहाँ पर जो तीन अभी ऑलरेडी ऐड है तो आपको यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है तीन, इसी को हटाना है। हटाने के लिए यहाँ पर कस्टम लिंक पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर रिमूव वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। यानी आपको करना क्या पड़ेगा, इन तीनों को आपको पहले हटा देना है। तो तीनों को हटाने के लिए बस सेम टू सेम पर प्रोसेस करेंगे। अब यहाँ पर जो व्यू ऑल है, यहाँ पर व्यू ऑल पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात में आप सभी पेजेस को ऐड कर देंगे, जैसे अबाउट है, कॉन्टैक्ट है, डिस्क्लेमर है, privacy policy, term and condition. इनको ऐड करने के पश्चात में यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है ऐड मेन्यू, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के पश्चात देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपका सभी पेजेस आ जाएंगे। आने के बाद आपको यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है सेव चेंज वाला बटन, इसी वाले पर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे अपनी वेबसाइट में आ जाएंगे। यहाँ पर ये वेबसाइट है दोस्तों, मैं अभी अपडेट करता हूँ। अपडेट करने के पश्चात में आपको दिखाई देने लगेगा, सभी पेजेस दिखाई देने लगेंगे। दोस्तों यहाँ पर नीचे आता हूँ। आने के पश्चात में देख सकते हैं कि यहाँ पर जो अबाउट है, कॉन्टैक्ट डिस्क्लेमर है, ये दिखाई देने लगा। देखेंगे दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे तो सभी वर्क भी कर रहे हैं अच्छे तरीके से। अभी जो मैं पीछे दिखाया था वो वर्क नहीं कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर देखेंगे सभी लिंक्स वर्क अच्छे से कर रहे हैं। जो मैंने पेज ऐड किया था यहाँ पर सभी पेजेस दिखाई दे रहे हैं। इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर जो नीचे वाला बटन दिखाई दे रहा है ये आपका पूरा पेजेस ऐड हो चुका है। अब आपको दिखाई देना, आपको आपको करना है क्या कि यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है मेनू, मेनू वाले पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सभी कैटेगरी नहीं शो हो रही है। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, अभी वही होम पेज पर आ जाएंगे। आने के बाद में यहाँ पर रहेंगे। रहने के पश्चात दोस्तों यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है, अब यहाँ पर फुटर बार था ना, तो फुटर बार है तो यहाँ पर फुटर के लिए था। अब यहाँ पर दोस्तों आपको करना है कि प्राइमरी मेन्यू, यानी यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात सेकंड वाले पर क्लिक करके यहाँ पर जो नीचे दिखाई दे रहा है सेलेक्ट वाले बटन पर, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात दोस्तों आपको यहाँ पर पेज ऐड नहीं करना है, वहाँ पर ऐड करना है क्या, कैटेगरी। तो यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है कैटेगरी वाला बटन, इसी वाले कैटेगरी वाले पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर कुछ दिखाई दे रहा है कैटेगरीज।
जो यहाँ पर दिखाई देंगे इसको आपको हटा देना है दोस्तों। हटाने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, वही जो दिखाई दे रहा है इसे हर बार रिमूव कर देना है। रिमूव करने के लिए यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है ना इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर रिमूव आ जाएगा। इन सभी को आपको करना है क्या, हटा देना। जैसे दोस्तों मैं बता रहा हूँ आपको वैसे ही सेम टू सेम करना है। हटाने के पश्चात दोस्तों थोड़ा सा ऊपर करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ मोस्ट यूज्ड है और यहाँ पर दोस्तों मोस्ट यूज्ड है, यहाँ पर व्यू आल है, तो सभी व्यू आल का कैटेगरी वाले करेंगे तो आपकी सभी कैटेगरी शो होने लगेगी। जैसे एजुकेशन को सेलेक्ट, इंटरटेनमेंट, टेक, इतना सभी कैटेगरी को सेलेक्ट करने के पश्चात में आपको यहाँ पर ऐड न्यू का बटन दिखाई देगा। ऐड न्यू वाले बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सब कैटेगरी आपको दिखाई देने लगेगी। नीचे नीचे दिखाई देने के पश्चात आप करेंगे क्या, यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है सेम मेन्यू, सेम मेन्यू वाले पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपको आते हैं यहाँ पर पेज को अभी दिखाई दे रहा होगा आपको एक भी नई कैटेगरी दिखाई दे रही होगी, लेकिन पेज को रिफ्रेश करते हैं, रिफ्रेश करने के पश्चात सभी कैटेगरी शो होने लगेंगी। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर सभी कैटेगरी शो होने लगी है, देख लीजिएगा अच्छे तरीके से। तो आपको करना क्या, इसे थोड़ा सा मैं डेस्कटॉप साइट में करके दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। देखेंगे, देख सकते हैं सभी सभी एट होम दिखाई दे रहा है, एंटरटेनमेंट, एजुकेशन, न्यूज, टेक, यानी आपको सभी कैटेगरी यहाँ पर अच्छे तरीके से शो हो रही हैं।
दोस्तों अब तक आप लोग कैटेगरी को ऊपर ऐड कर चुके हैं, नीचे आप लोग देखेंगे तो पेजेस को ऐड कर चुके हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर दो चीज़ बहुत ही बेकार लग रहा है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर एक प्रोडक्ट हाईलाइट का यहाँ पर जो शो हो रहा है इसको हटाना है, और यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है नीचे दिखाई दे रहा है, जो यहाँ पर दिखाई दे रहा है बिल्ड विथ जनरेट प्रेस, इसको आपको करना है क्या, रिमूव करना है। अभी जो दोस्तों मैं आपको डेस्कटॉप साइड में दिखाता हूँ कैसा दिख रहा है। यहाँ पर दोस्तों आपको करना है क्या कि यहाँ पर जो ये दिखाई दे रहा है इसको हटा देना है, और नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के पश्चात में बिल्ड विथ जनरेट प्रेस दिखाई दे रहा है, उसको भी आपको करना है क्या, हटा देना है। इसके लिए हटाने के लिए दोस्तों यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है आप लोग को कस्टमाइजेशन, कस्टमाइजेशन वाले बटन पर क्लिक करके यहाँ से भी आप लोग कस्टमाइज कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको वर्डप्रेस के प्लगइन वर्डप्रेस में लेकर चलता हूँ। वर्डप्रेस में ले जाने के पश्चात मैं आपको जहाँ से कस्टमाइजेशन करना है वहाँ से आपको बता देता हूँ। हालांकि दोस्तों वहाँ पर जो जो आप लोग ध्यान से एक बार सुनेंगे, जो आप लोग यहाँ पर जो कस्टमाइजेशन वाला बटन दिखाई दे रहा है, एक मिनट, यहाँ पर जो कस्टमाइजेशन ऊपर दिखाई दे रहा है वही सेम टू सेम इसमें करेंगे तो इसी जगह आएंगे, एक ही जगह दोनों लेकर के आएंगे। तो आपको यहाँ पर करना है कि जो यहाँ पर अपीयरेंस, अपीयरेंस वाले पर क्लिक करना है। आपको अपीयरेंस पे क्लिक करने के पश्चात में जो यहाँ पर कस्टमाइजेशन है, और आपको मैं वेबसाइट में दिखाता हूँ, जैसे कि यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है यहाँ पर कस्टमाइजेशन है, यहाँ पर कस्टमाइजेशन है, दोनों आपको एक ही ले, जगह लेकर जाएंगे। लेकिन दोस्तों ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर कस्टमाइजेशन पर क्लिक करने के पहले आपको यहाँ पर जनरेट वर्डप्रेस वाले पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर कुछ मॉड्यूल्स है उसे आप लोग एक्टिव किए हैं कि नहीं। जैसे दोस्तों मैं आपको पहले ही एक बार ये सबको एक्टिव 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 क्लिक किया था, एक्टिव एक्टिव जब जनरेट प्रेस को इंस्टॉल किया था, एक प्लगइन को इंस्टॉल किया था उसी समय। लेकिन दोस्तों यदि आप लोग ध्यान दीजिएगा कि आप में यदि यहाँ पर डीएक्टिवेट दिखाई दे रहा होगा तो आपको कुछ भी नहीं करना है। जिसमें दोस्तों आपको एक्टिव का बटन दिखाई दे रहा होगा उसको आपको करना है क्या, एक्टिव वाले पर क्लिक कर लेना है।
इस तरीके से आपको सभी को करना है क्या, एक्टिव क्लिक कर लेना। बस एक्टिव हो चुका है। अब आपको वही आपको जो कस्टमाइजेशन दिखाई दे रहा था उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर थ्री लाइन वाले पर क्लिक करेंगे। थ्री लाइन पर क्लिक करने के पश्चात टाइमर चल रहा है ना, हाँ, थ्री लाइन पर क्लिक करने के पश्चात आप लोगों को यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है कस्टमाइजेशन, यहाँ पर कस्टमाइजेशन वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे दोस्तों कस्टमाइजेशन पर क्लिक करेंगे यह पूरा ओपन होने लगेगा। देख सकते हैं कि पूरा का पूरा यह ओपन हो चुका है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर है क्या किया मोबाइल वर्जन में तो हमें देखने में प्रॉब्लम आएगी, तो आपको करना क्या पड़ेगा, इसे डेस्कटॉप साइट में कर लीजिएगा। एक बार थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर डेस्कटॉप साइट जो नीचे दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करेंगे तो आप में ऐसा शो होने लगेगा। जब दोस्तों आप में ऐसा शो होगा तो आपको करना क्या, यहाँ पर दो चीज़ें हटा देनी है। जैसे दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है कि यहाँ पर जो प्रोडक्ट हाईलाइट है इसको हटाना है। इसको हटाने के लिए यहाँ पर जो एक पेंसिल का बटन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर पेंसिल का बटन, इसी पेंसिल वाले बटन पर आपको करना है क्या, क्लिक। जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे तो यहाँ पर साइड में एक ओपन हो जाएगा। ओपन होने के पश्चात यहाँ दोस्तों एक रिमूव का बटन दिखाई दे रहा होगा। एक मिनट दिखा दे रहा हूँ दोस्तों, रिमूव का, इसी को आपको करना है क्या, रिमूव वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो देखेंगे दोस्तों यह ऑटोमेटिक यहाँ से पूरा हट चुका है। इसको हटने के पश्चात में दोस्तों आपको करेंगे क्या, थोड़ा सा बैक साइड में आ जाएंगे। आने के पश्चात अभी मैंने क्या बताया था कि फुटर में जो दोस्तों दिखाई दे रहा है बिल्ड विथ जनरेट प्रेस, इसी वाले पर इसको भी हटाना है। तो इसको हटाने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पर दोस्तों एक दिखाई दे रहा है पेंसिल का बटन, इसको पेंसिल वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे दोस्तों पेंसिल वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोग आ जाएंगे। आने के पश्चात दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ पेस्ट कर देना है। पेस्ट क्या करना है, मैं अभी कॉपी किया था, यानी कॉपीराइट 2023 या अभी 2023 चल रहा है, 23 कर लीजिएगा, 2023, इसको पूरा कॉपी करके पेस्ट कर देना है। इसे दोस्तों देख लीजिएगा क्या है लिखा हुआ है, कॉपीराइट 2023, यानी आपको जो वेबसाइट का नाम है, फिर ऑल राइट रिजर्व, यानी आपको इसी को ला करके यहाँ पर करना है क्या कि पेस्ट कर देंगे। जैसे दोस्तों पेस्ट करेंगे तो देखेंगे यहाँ पर जो बिल्ड विथ जनरेट प्रेस, यहाँ पर जो सबसे नीचे दिखाई दे रहा था बिल्ड विथ जनरेट प्रेस, हालांकि एक मिनट मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर सबसे नीचे थोड़ा सा देखने का प्रयास करिएगा, बिल्ड विथ जनरेट प्रेस वो गायब हो जाएगा। आने गायब होने के पश्चात दोस्तों यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है पब्लिश वाला बटन, पब्लिश वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं पब्लिश हो चुका। अब दिखाता हूँ वेबसाइट कैसी दिख रही। दोस्तों देखेंगे यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है, यहाँ पर इसको अपडेट करेंगे तो यह ऑटोमेटिक गायब हो जाएगी, जो कि मैंने अभी करके दिखाया है। देख सकते हैं दोस्तों गायब हो चुका है। थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर नीचे भी देखेंगे दोस्तों तो यानी आपकी वेबसाइट का नाम fact Shubham all right reserve, यानी जो आपका कॉपीराइट लग रहा था जनरल प्रेस का, यानी वो कॉपीराइट था, वो आपको गायब हो चुका है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से।
तो दोस्तों आपकी अपनी यदि कस्टमाइजेशन भी है तो थोड़ा सा मैं आपको कुछ आइडियाज़ दे देता हूँ। जैसे दोस्तों यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर आपको दोस्तों यहाँ पर और कुछ बहुत ढेर सारे कस्टमाइजेशन आप लोग बहुत ही अच्छे तरीके से कर सकते हैं। दोस्तों जैसे देखा बता देता हूँ, जैसे यहाँ पर साइट आइडेंटिटी है, लेआउट है, यदि आप लोग कलर चेंज करना है कलर चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट चेंज करना फॉन्ट चेंज कर सकते हैं, बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं, जनरल यानी क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको इसमें कुछ भी छेड़खानी नहीं करनी, यहाँ पर आपको किसी भी चीज़ की कोई भी आवश्यकता नहीं। हालांकि दोस्तों आप लोग थोड़ा सा लोगो को लगाना चाहते हैं अपनी वेबसाइट पर, हालांकि यहाँ पर दोस्तों मैं फैक्ट शुभम लिखा हूँ, डॉट कॉम लिखा हूँ, या हम लोगों को लगाना चाहते हो जो साइट आइडेंटिटी वाला बटन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करके क्लिक कर सकते हैं। देखिए दोस्तों मैं क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के पश्चात में जो यहाँ पर फैक्ट शुभम डॉट कॉम लिखा है तो इसे हटा दीजिएगा, यानी फैक्ट शुभम यू आर एल में रहेगा डॉट कॉम, यहाँ पर हटा देंगे तो ज़्यादा बेहतर लगेगा। फैक्ट शुभम यानी यहाँ पर पहला वाला अक्षर कैपिटल लिखेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। फैक्ट शुभम यानी फैक्ट शुभम हो जाएगा। और यहाँ पर और यदि आप लोग लोगो लगाना चाहते हैं तो अपनी वेबसाइट का एक लोगो बना लेंगे, लोगो लगा लेंगे। और साइट आइकन लगाना चाहते हो तो साइट आइकन लगा सकते हैं। साइट आइकन के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है साइट आइकन, इस पर क्लिक कर लेंगे। हालांकि दोस्तों लोगो लगाना कोई कंपलसरी नहीं है, लेकिन साइट आइकन लगाना ज़्यादा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यानी साइट आइकन पर क्लिक करेंगे, सेलेक्ट फाइल वाले पर क्लिक करेंगे, अलाउ वाले पर क्लिक कर लीजिएगा। जो आ रही प्रॉब्लम जैसे मैं कर रहा हूँ दोस्तों सेम टू सेम कर लेंगे, अपनी फाइल्स को सेलेक्ट कर लेंगे। फाइल्स को सेलेक्ट करने के पश्चात दोस्तों आपको यहाँ पर जो भी इमेजेस आएगा रिसेंट में इमेजेस, उस कोई भी इमेजेस को आपको करना है क्या, यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे दोस्तों मैं एक दो इमेजेस को, कोई भी इमेजेस को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप लोग साइट आइकन, अपना साइट आइकन को बना लीजिएगा और उसी को अपलोड करिएगा। दोस्तों यहाँ पर मैं ये जो सही का निशान है इसी वाले पर क्लिक करता हूँ, जो यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है इमेज, इस पर क्लिक करने के पश्चात में दोस्तों यहाँ, हालांकि यह पहले से ही अपलोड था, यहाँ पर नीचे जो, जो दिखाई दे रहा है सेलेक्ट वाले बटन, इस पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है क्रॉप इमेजेस, क्रॉप इमेजेस क्या सही है, आपको यहाँ पर करना है कि क्रॉप इमेजेस वाले बटन पर क्लिक करेंगे, क्रॉपिंग होगा। तो दोस्तों यह आप देखेंगे पूरा साइट आइकन आपका भी लग गया है। और यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, जो साइट आइकन कहाँ दिख रहा है दोस्तों, यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है ना वेबसाइट पर, यहाँ पर देखेंगे ध्यान से तो ये जो मैंने सही का निशान लगाया था वो आ गया है। हालांकि उसे नहीं समझ में आ रहा तो छोड़ दीजिएगा। यहाँ पर जो यहाँ पर पब्लिश वाला बटन है, पब्लिश वाले बटन पर क्लिक करेंगे। और मैं बता देता हूं दोस्तों, जैसे कोई भी, कोई भी यूआरएल आपके वेबसाइट पर आता है तो यहाँ पर फैक्ट शुभम डॉट कॉम नहीं रहता है, तो यहाँ पर जो आइकन आता है साइट का आइकन, ये चीज़ दिखाई दे रहा है। तो वही चीज़ जैसे कि आपको मैं बताता हूँ कि यहाँ पर जो इनके में देखेंगे तो यहाँ पर जो ग्रीन कलर दिखाई दे रहा है ना, आप में अभी जो मैंने अभी यहाँ पर ब्लू कलर लगाया है वो चीज़ दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से दोस्तों आप भी अपने वेबसाइट का थोड़ा बहुत कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अभी तक जो भी कस्टमाइजेशन है बेस्ट है। अब इसके अलावा आप लोग ज़्यादा छेड़खानी मत करिएगा तो ज़्यादा ही सही रहेगा। यहाँ पर थोड़ा सा अपडेट कर देता हूँ।
तो दोस्तों देखेंगे अपडेट करने के पश्चात फैक्ट शुभम डॉट कॉम था तो यहाँ से हट जाएगा। सिर्फ आपको कहाँ पर डॉट कॉम लगाना है, यू आर एल में ही, यहाँ पर जो यू आर एल है यू आर एल में ही रहेगा डॉट कॉम, तो ज़्यादा बेहतर लगेगा। यहाँ पर आपको ऐसे ही सुंदर लग रहा है। यहाँ पर फैक्ट, यहाँ पर जो सर्च करने के लिए कोई भी आएगा सर्च कर सकता है। यहाँ मेनू दिखाई दे रहा है और मेनू दिखाई देने के पश्चात में सब कुछ यहाँ पर कस्टमाइजेशन लगभग हो गया है। अब दोस्तों आपको कैसे आर्टिकल लिखना है वो आपको मैं बताऊँगा।
अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से अपनी वेबसाइट में विजिट करना है और आपको सभी आर्टिकल को लिखना है। तो आपको मैं बता देता हूँ दोस्तों, जैसे कि मैं अपने क्रोम में जाता हूँ, जाने के पश्चात में आपको यहाँ पर सर्च करना है क्या, फैक्ट शुभम या फिर सी टी, यानी ध्यान से देख लीजिएगा आपकी जो वेबसाइट नेम होगी फैक्ट शुभम डालेंगे। अभी मैंने आपको बताया था कैसे अपनी वर्डप्रेस में हमेशा लॉगिन करना है, फैक्ट शुभम स्लैश फिर यहाँ पर डालना है डब्लू पी डब्लू पी, फिर यहाँ पर डालना है hyphen admin, A D M I N, admin डाल देंगे। डालने के पश्चात में दोस्तों एक बार दोस्तों आप लिखेंगे ना फैक्ट शुभम ना, तो नीचे आपको यहाँ पर सजेस्ट करने लगता है, यहाँ पर नीचे सजेस्ट करने लगता है, उसी पर क्लिक कर देंगे तो उसी जगह जाएंगे। यहाँ पर जैसे नीचे वाला दिखाई दे रहा है सेकेंड वाला नंबर वाला, उसी पर क्लिक कर देंगे, या तो ऐसे ही लिख करके आ जाएंगे। आने के पश्चात जैसे ही दोस्तों सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपका आ जाएगा। यहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस और यहाँ पर पासवर्ड को डालना है, जो मैंने बताया था कि आपको इस पासवर्ड को लिख लेना है और आपको अपने ईमेल एड्रेस को लिख लेना है।
दोस्तों अपना यहाँ पर पासवर्ड जो है पासवर्ड डाल लीजिएगा और अपना ईमेल एड्रेस डाल लेंगे। डालने के पश्चात दोस्तों यहाँ पर रिमेंबर भी पासवर्ड कर लेंगे तो बार बार आपको पासवर्ड डालने की आवश्यकता नहीं रहेगी। फिर यहाँ पर लॉगिन वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो पूरी लॉगिन हो जाएगी। हालांकि दोस्तों यहाँ पर पासवर्ड एरर बता रहा है तो मैं अपना पासवर्ड सही करता हूँ, कहीं मिस्टेक दिखाई दे रहा है। यदि दोस्तों आपका पासवर्ड नहीं याद आ रहा है क्या है, यदि भूल गए हैं दोस्तों तो ऐसे यदि आ जाएगा तो यहाँ पर लॉस्ट योर पासवर्ड वाले बटन पर क्लिक करके आप लोग अपने पासवर्ड को फॉर्मेट कर सकते हैं। दोस्तों फर्स्ट टाइम मेरे से पासवर्ड मिस्टेक हो गया था क्योंकि मैंने आ, वहाँ पर एक कैपिटल अच्छा लिखा था, कैपिटल को नहीं लिखा, जिस कारण से मुझे भूल गया। तो यहाँ पर करना क्या पड़ेगा, जो जैसे पासवर्ड सेव करेंगे कैपिटल स्मॉल जो भी लिखें उसी को डालना है। यहाँ पर लॉगिन वाले बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे तो आपकी वेबसाइट में आपके मोबाइल में ऐसा ओपन हो जाएगा। अब आपको पोस्ट लिखना है, मैंने सबसे पहले ही बताया था सबसे आवश्यकता लगेगी पोस्ट को। यहाँ पर जो थ्री लाइन है, थ्री लाइन वाले पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है एक पोस्ट का सेक्शन, पोस्ट वाले पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर आपको दिखाई देगा ऐड न्यू वाला, या तो आल पोस्ट वाले पर क्लिक कर लेंगे। दोस्तों यहाँ पर जो आल पोस्ट है, आल पोस्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों दिखाई देगा आपको यहाँ पर तीन पोस्ट ऑलरेडी पहले से पड़े होंगे, तीन चार पोस्ट। तो इन सभी पोस्ट को आपको करना है क्या, डिलीट। डिलीट करने के लिए यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है ट्रेस वाला बटन, इसी ट्रेस वाले पर क्लिक करते जाएंगे।
तो सबको मैं दोस्तों एक एक बारी बारी से करके डिलीट कर लेता हूँ। आपके सामने जो है सब सब कुछ दोस्तों डिलीट कर रहा हूँ, एक भी पोस्ट नहीं रहनी चाहिए ये वाली। अब दोस्तों अपने स्वयं को पोस्ट को यहाँ पर पब्लिश करना है, तो यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है ऐड न्यू वाले पर, ऐड न्यू वाले पर क्लिक करके पोस्ट पर आपको यहाँ पर पोस्ट को ऐड करना है। यहाँ पर आ जाएंगे दोस्तों, आपको या तो या तो डायरेक्ट भी आ सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर जो थ्री लाइन वाला क्लिक करेंगे, थ्री लाइन वाले पर क्लिक करने के पश्चात में यहाँ जो ऐड न्यू पोस्ट दिखाई देगा ना, इस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप इसी जगह आएंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको करना है क्या कि हमेशा दोस्तों आपको यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है ना विजुअल वाले पर ही करना है। मैंने दोस्तों यहाँ पर टेक्स्ट वाले पर इसलिए किया था क्योंकि जो वहाँ पर पेज बना रहे थे तो वहाँ पर थोड़ा सा कोडिंग के रूप में था टेक्स्ट, इस कारण से यहाँ पर क्लिक किए थे, नहीं तो आपको हमेशा विजुअल वाले पर ही सेलेक्ट करना। तो मैं यहाँ पर विजुअल वाले पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ पर आने के पश्चात में आप करेंगे क्या, यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है टाइटल डालेंगे। टाइटल डालने के पश्चात में यहाँ पर अपना कंटेंट डालेंगे। कंटेंट डालने के पश्चात में यहाँ पर पब्लिक करेंगे। और दोस्तों यहाँ पर रैंक मैथ का एसईओ है, यहाँ पर रैंक मैथ का एसईओ है, यहाँ पर रैंक मैथ, इसको भी मैं आपको थोड़ा सा करके दिखाने वाला हूँ। लेकिन दोस्तों सबसे बड़ी बात रह हो गई कि आपको लिखना क्या है। तो दोस्तों जैसे मैंने अभी बताया कि आपको वर्डप्रेस, आप जिस भी कैटेगरी में बना रहे हैं वेबसाइट को, उसी कैटेगरी में आप लोग लिखेंगे। दोस्तों अभी मैंने क्या किया कि यहाँ पर वर्डप्रेस पर आपको मोबाइल से blogging करने बताया तरीका कैसे वेबसाइट बनानी है। तो दोस्तों मैं अभी यहाँ पर गूगल में सर्च कर लेता हूँ कि वर्डप्रेस पर वेबसाइट कैसे बनाएं। तो यहाँ पर आने के पश्चात में दोस्तों कोई भी वेबसाइट को विजिट कर लेता हूँ। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है इसे टाइटल बोला जाता है दोस्तों, इसे टाइटल बोला जाता है। यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है टाइटल बोला जाता है। और यहाँ पर दोस्तों आपकी वेबसाइट है, यहाँ पर डॉट कॉम है और यहाँ पर आपका यूआरएल है जिसे स्लग भी बोला जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों मेटा डिस्क्रिप्शन, ये वाला जो दिखाई दे रहा है कंटेंट मेटा डिस्क्रिप्शन बोला जाता है। यानी जो भी कोई भी सर्च करता है तो और उसको तीन चीज़ चार चीज़ दिखाई देती है। तो वेबसाइट का नाम दिखाई देगा और यहाँ पर उस वेबसाइट का यूआरएल दिखाई देगा और यहाँ पर दोस्तों वो वेबसाइट का टाइटल दिखाई देगा और यहाँ पर दोस्तों वह मेटा डिस्क्रिप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ पर आप लोग क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के पश्चात में यहाँ पर ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर ओपन में होने के पश्चात यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है दोस्तों ये टाइटल हो गया। और यहाँ पर ये बीच में आप सोच रहे होंगे कि ये क्या है दोस्तों, तो कुछ लोग नहीं जानते होंगे। तो दोस्तों ये ऐड है, इसी का आपको पैसा मिलेगा आपके वेबसाइट में, कहीं जाए ना कहीं जाए गूगल इसे भेजेगा, जो कि एडसेंस अप्रूवल हो जाएगी। करीब पच्चीस तीस आर्टिकल लिखेंगे, लिखने के पश्चात में ऐसा ऐड आपके मोबाइल में आने लगेगा। यहाँ पर आएगा दोस्तों, यहाँ पर आएगा ऐड आएगा, भर भर के ऐड आएगा। देख सकते हैं दोस्तों ये सब ऐड ही ऐड आ रहे हैं, यहाँ पर ऐड आ रहे हैं, यहाँ पर ऐड आ रहे हैं। देखेंगे जैसे कि यह ऐड किसके हैं तो एड्स बाय गूगल का दिखाई देगा। देख सकते हैं दोस्तों यह किसके ऐड दिखाई दे रहे हैं, एड्स बाय गूगल। तो यहाँ पर जो यहाँ पर गुणित वाला बटन नहीं दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक किए थे। आपको मैं एकदम पूरा स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ दोस्तों। तो आपको जो भी आर्टिकल लिखना होगा ऐसे गूगल में आएंगे, सर्च कर लेंगे। सर्च करने के पश्चात में ये अभी मैं आपको कीवर्ड रिसर्च करने बताऊंगा किसी और वीडियो में, लेकिन एक आपको एक आइडिया दे रहा हूँ कि कैसे आपको करना है। यहाँ पर जो भी वेबसाइट को विजिट करेंगे, यहाँ पर टाइटल लिखे हैं, यहाँ पर इसको पढ़ना है। पढ़ने के पश्चात में दोस्तों अपने शब्दों में इन्हीं को लिख देना है। जैसे कि यहाँ पर देखेंगे वर्डप्रेस पर वेबसाइट कैसे बनाएं, तो मैं दोस्तों थोड़ा सा पढ़ करके इसे एकत्रित कर लिया हूँ, जो कि मैं आपको आर्टिकल में यहाँ पर लिखने वाला हूँ। हालांकि दोस्तों मैं अपने लिख करके नोटपैड में सेव किया था, जिस कारण से मैं यहाँ पर नोटपैड में आ जाता हूँ। आने के पश्चात यहाँ पर आपको दिखाई देगा सब कुछ को मैं कर लेता हूँ। यहाँ पर कॉपी करेंगे, कॉपी करने के पश्चात में अपने आएंगे यहाँ पर आर्टिकल में, यहाँ पर जो टाइटल है टाइटल को लिख देंगे, या तो यहाँ पर लिख दीजिएगा। जैसे कि यहाँ पर मैंने क्या लिखा है कि यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप गाइड लिख सकते हैं, या तो बस ऐसे लिख देंगे, यानी स्टेप बाय स्टेप, बस इतना ही रहने, स्टेप बाय स्टेप। तो यानी वर्डप्रेस पर, यानी यहाँ से देखेंगे तो एक मिनट थोड़ा सा इसका वर्डप्रेस पर वर्डप्रेस Blog कैसे बनाए स्टेप बाय स्टेप गाइड, तो यहाँ पर ये टाइटल मेरा हो गया। अब यहाँ पर दोस्तों आपको लिखना है क्या, कंटेंट को लिख देना है। कंटेंट मैंने भी लिख चुका हूँ, यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर है, जैसे कि यहाँ पर पहले आपको थोड़ा सा इंट्रो लिख देना है, तो यहाँ पर मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ। आपको दोस्तों डायरेक्ट इसी जगह से वॉइस टाइपिंग के जरिए भी आप लोग लिख सकते हैं। यानी यहाँ पर जो यहाँ पर दिखाई दे रहा है, एक मिनट मेरा कहाँ गया, हाँ यहाँ पर आता हूँ। आने के पश्चात में यहाँ पर जो है कंटेंट, कंटेंट को यहाँ पर डाल देंगे। डालने के पश्चात थोड़ा सा नीचे कर देंगे। यहाँ पर जो दोस्तों दिखाई दे रहा है स्पीकर का दिखाई देगा, जब टेक्स्ट आएगा तो देख सकते हैं। एक मिनट थोड़ा सा, हाँ यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है कॉर्नर में स्पीकर, स्पीकर पर क्लिक करके आप लोग बोल करके भी अच्छे तरीके से लिख सकते हैं।
इसी तरीके से दोस्तों मैं वहाँ पर जितना भी कंटेंट है सभी को कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर लेता हूँ और उसको बताता हूँ कैसे कैसे करना है। दोस्तों मैंने जो वहाँ पर नोटपैड में अपने रखा था उसे सभी को यहाँ पर पेस्ट कर चुका हूँ। अब दोस्तों मैं एक एक चीज़ को बताता हूँ कि इसमें क्या क्या आपको करना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर आपका पहले इंट्रो आएगा, इंट्रो यहाँ पर हो गया। अब आपको दोस्तों यहाँ पर एक हेडिंग है, जैसे वर्डप्रेस Blog कैसे बनाए, तो इसे आप लोगों को करना है क्या, हेडिंग बना लेना है। हेडिंग बनाने के लिए दोस्तों इसी पर आप लोग कहीं पर भी क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात में दोस्तों अब मैं हर स्टेप को बताता चलता हूँ। यहाँ पर दोस्तों जो पैराग्राफ का बटन दिखाई देगा, पैरा वाले ग्राफ वाले पर क्लिक करने के बाद में हमेशा आपको एच टू वाले पर सेलेक्ट कर लेना है। हालांकि दोस्तों यदि इसी के अंतर्गत हेडिंग रहेगी तो उसे एच थ्री सेलेक्ट करेंगे, लेकिन आपको हमेशा एच टू को सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर एच टू हेडिंग हो गई है। तो यानी यहाँ पर वर्डप्रेस, यानी यहाँ पर देखिए पहले लिखा क्या गया है, इसे पढ़ते चलिएगा। आप Blog बनाने जा रहे हैं या कोई पर्सनल वेबसाइट या आर्टिकल आपकी आर्टिकल आपकी मदद करेगा। वर्डप्रेस में Blog वेबसाइट कैसे बनाए, इसकी स्टेप बाय स्टेप जानकारी इस आर्टिकल में दी गई। इन स्टेप्स को फॉलो करके आप अपनी बड़ी आसानी से Blog को बना सकते हैं। तो पहले सबसे पहले क्या है होता है कि वर्डप्रेस Blog कैसे बनाएं, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पांच स्टेप्स को गुजरना पड़ेगा। कौन कौन स्टेप्स है मैंने यहाँ पर नोट डाउन किए हैं दोस्तों। जैसे कि पहले आपको करना क्या पड़ेगा, डोमेन, आपको यहाँ पर एक डोमेन नेम खरीदना पड़ेगा, एक होस्टिंग। हालांकि दोस्तों यहाँ पर डोमेन नेम और होस्टिंग साथ ही मैंने खरीदा था, और आपको डोमेन और होस्टिंग से कनेक्ट करना पड़ेगा, जो कि वो जब खरीदेंगे दोस्तों तो ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाएगा।
और यहाँ पर उसके पश्चात दोस्तों आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है यहाँ पर आपको वर्डप्रेस को इंस्टॉल करना पड़ेगा, थीम को चुनेंगे। इस तरीके से आप लोग को पूरा का पूरा यह वर्डप्रेस वेबसाइट बन जाएगी और वहाँ पर पेज को बनाएंगे, तमाम प्रकार की चीज़ें करेंगे। अच्छा दोस्तों, ये थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा, यानी एक स्टेप है, तो इसको करना क्या पड़ेगा, इसी पर टाइटल पर क्लिक करेंगे। जैसे कि इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के पश्चात मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर दोस्तों इसे हम लोग इसमें सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है ना दोस्तों, इस पर आप लोग क्लिक कर लीजिएगा। क्लिक करेंगे तो आपका देखेंगे ऐसे सेलेक्ट हो जाएगा। हर पर आप लोग को क्लिक करके ऐसे ऐसे कर लेना है, चूँकि यह स्टेप है दोस्तों। तो देखेंगे यहाँ पर हो गया। अब इसे हमें क्या बनना है, डोमेन नेम कैसे खरीदे इसके बारे में पूरा लिखना है। तो यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे, इसे आप लोग बना लेंगे एच थ्री, एच थ्री बना लीजिएगा, या तो दोस्तों एच टू ही रहने दीजिएगा, एच टू बना लेंगे। फिर थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आप लोग होस्टिंग, अच्छी होस्टिंग का चुनाव, होस्टिंग, अच्छी होस्टिंग कंपनी का चुनाव कैसे करें, इसे भी आप लोग हेडिंग बना सकते हैं दोस्तों। वो अपने हिसाब से आप लोग बनाना है, कैसे बनाना है, क्या बनाना है, वो आप लोग अपने हिसाब से बना सकते हैं। और यहाँ पर कुछ होस्टिंग के नाम दिए गए, जैसे कि पहला है होस्टिंगर, तो इसको भी मैं ऐसे ऐसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है, यहाँ पर दोस्तों मैं क्लिक कर रहा हूँ ऐसे के लिए, ये जो दिखाई दे रहा है यहाँ पर, इस पर क्लिक करेंगे, या तो उसके बगल वाला पर भी क्लिक कर सकते हैं। दोस्तों इस तरीके से आप लोग पूरे के पूरे सेलेक्ट करके आप लोग बना सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, आपको जो भी कंटेंट लिखना होगा इसी में कंटेंट लिखेंगे। और यहाँ पर जो अच्छा दोस्तों, आप थोड़ा सा इसके फीचर के बारे में बता देता हूँ दोस्तों। यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर है क्या कि यहाँ पर जो बोल्ड है, बोल्ड आप लोग जानते हैं कि किसी अक्षर को यदि बोल्ड करना होगा तो बोल्ड कर सकते हैं। जैसे जैसे यहाँ पर होस्टिंग है तो होस्टिंग को थोड़ा सा मैं बोल्ड करना चाहता हूँ, इसे सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर बोल्ड वाले पर क्लिक करेंगे, देखेंगे थोड़ा सा मोटा हो गया। यहाँ पर देखेंगे यहाँ मोटा हो गया। यदि दोस्तों यहाँ पर प्रोवाइडर को आप लोग इटैलिक करना चाहते हैं तो यहाँ पर बोल्ड के आगे जो इटैलिक आई है उस पर क्लिक करेंगे तो हल्का से देखेंगे दोस्तों यहाँ पर तिरछा हो जाएगा इस तरीके से। और दोस्तों यदि आप बुलेट पॉइंट में ऐड करना चाहते हैं तो इसी को पे क्लिक करेंगे तो बुलेट पॉइंट में ऐड होता चला जाएगा, जो कि मैंने आपको यहाँ पर ऐड करके यहाँ पर जो दिखाया दिखाया यहाँ पर ऐड करके आपको बहुत ही अच्छे तरीके से दिखाया है। यहाँ पर ऐड किया है यहाँ पर बुलेट पॉइंट में। और दोस्तों यहाँ पर जो बुलेट पॉइंट है, बुलेट पॉइंट जो दिखाई दे रहा है एक एक बिंदु बिंदु करके आ रहा है। यदि दोस्तों आप चाहते हैं कि यह गिनती के रूप में आए तो आप लोग करना क्या पड़ेगा, यहाँ पर बुलेट के आगे एक गिनती वाला दिखाई दे रहा है, देख सकते हैं गिनती वाले पर मैंने क्लिक किया, यहाँ पर जो गिनती वाला है गिनती की तरह आ गया है। और आगे आपको दोस्तों यहाँ पर दिखाई देगा, जो दिखाई दे रहा है कोट्स का, कोट्स का आपको कभी भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और यहाँ पर अलाइनमेंट है, यानी अलाइनमेंट आप लोग सेट कर सकते हैं। जैसे मैं दोस्तों इसी पर क्लिक करता हूँ, अलाइनमेंट वाले पे एक क्लिक करके दिखाता हूँ कि अलाइनमेंट क्या होती है चीज़ें। हालांकि दोस्तों आप जानते ही होंगे, लेकिन मैं बता देता हूँ। अलाइनमेंट में है क्या कि दोस्तों ऑलरेडी यह देखेंगे इस तरीके से सेलेक्ट है, यानी आपका जो टेक्स्ट है इधर से आएगा, नहीं तो यदि आप लोग इधर सेलेक्ट कर लेंगे तो इधर आ जाएगा, मिडिल वाले पे मिडिल वाला पर। हालांकि दोस्तों इसकी कभी भी आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी तो इसको जाने ही दीजिएगा, छोड़ ही दीजिएगा।
अच्छा दोस्तों, आप रही बात कि आपको लिंक यहाँ पर कभी भी देखेंगे तो कोई कोई लिंक रहता है, तो लिंक के लिए जैसे दोस्तों आप लोग सेलेक्ट करेंगे यहाँ पर लिंक के लिए क्या होता है कि मैं बता दूँ, यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है एक बटन लिंक वाला, इसी लिंक को आपको यहाँ पर इंसर्ट करना रहता है। तो जैसे दोस्तों यहाँ पर है क्या कि होस्टिंगर है, होस्टिंगर पर सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के पश्चात में यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है लिंक वाला बटन, इसी लिंक वाले बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये लिंक का ओपन हो जाएगा, एक बॉक्स ओपन होगा। अब यहाँ पर एक लिंक डालना है, तो जैसे मैं इसी को इसी का लिंक डाल देता हूँ। हालांकि दोस्तों मुझे होस्टिंगर का डालना चाहिए क्योंकि वहाँ पर होस्टिंगर सेलेक्ट है। तो यहाँ पर लिंक वाले पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात में मैं आता हूँ, यहाँ पर आने के पश्चात में इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर एक टेढ़ी लाइन दिख रही होगी एरो की तरफ, उस पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं कि इसमें यह लिंक भी पड़ चुकी है। तो इस तरीके से आप लोग पूरा पूरा सेटअप कर सकते हैं। अच्छा दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि यहाँ पर ये सेटअप हो गया। आप इसी तरीके से आपको एक लंबी अच्छी खासी आर्टिकल को लिख करके आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर पब्लिश वाला बटन दिखाई देगा, हमेशा इसी पब्लिश वाले बटन पर क्लिक कर देना होगा। इस तरीके से दोस्तों अपना पूरा कंटेंट आप लोग लिख लेंगे। लिखने के पश्चात दोस्तों आपको यहाँ पर ऐसा दिखाई देगा। यहाँ पर दोस्तों मैं बताता चलता हूँ कुछ और सेटिंग्स के बारे में। आप, आप कंटेंट लिख लेंगे। जैसे दोस्तों यहाँ पर एक कैटेगरी के बटन दिखाई देगा, यहाँ पर दोस्तों कैटेगरी बटन दिखाई देगा। यहाँ पर दोस्तों या जैसे कंटेंट किस में जाना चाहिएगा, एजुकेशन वाले में, तो एजुकेशन वाले में इसे भेज दीजिएगा। भेजने के पश्चात में यहाँ पर कुछ टैग डाल देंगे, जैसे कि ब्लॉग कैसे बनाए, वर्डप्रेस पर ब्लॉग कैसे बनाए, यहाँ पर टैग डालकर देख सकते हैं दोस्तों। टैग डालने के पश्चात दोस्तों थोड़ा सा स्क्रॉल करते चले जाएंगे, यहाँ पर कुछ भी आपको सेटिंग नहीं करनी है। जैसे मैं बता रहा हूँ दोस्तों हूबहू ऐसे ही सेम टू सेम आप लोग फॉलो कर लेंगे। यहाँ पर दोस्तों एक दिखाई देगा फीचर इमेज, यहाँ ध्यान से देखिएगा फीचर इमेज, यानी यहाँ पर आपको फीचर इमेज कोई इमेज को अपलोड कर देना है। इसके लिए दोस्तों सेट फीचर इमेज वाले बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों अपलोड सेलेक्ट फाइल वाले बटन पर क्लिक करेंगे। आपके फाइल में जो भी इमेज होगा, जो भी अपलोड करना चाहते हैं उसे अपलोड, उस पर टिक करके अपलोड कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों मैं यहाँ पर कोई एक अपनी मीडिया फाइल से कोई इमेज को ले लेता हूँ। जैसे दोस्तों मैं अभी इसी इमेज को ले लेता हूँ, लेने के पश्चात नीचे दिखाई देगा सेट फीचर इमेज, इस पर क्लिक कर देंगे तो आपका फीचर इमेज सेलेक्ट हो जाएगा। आप दोस्तों अपनी तरफ से कोई इमेज बना करके यहाँ पर अपलोड करिएगा। दोस्तों यहाँ पर आएगा कि यहाँ पर अपना फोकस कीवर्ड को डाल देना। जैसे फोकस कीवर्ड क्या रहेगा मेरा कि वर्डप्रेस ब्लॉग कैसे बनाए, तो इसी को हमें हमारा क्या है फोकस कीवर्ड, यानी इसी को रैंक करवाना है। तो यहाँ पर यहाँ पर डालने के पश्चात में दोस्तों यहाँ पर अपने फोकस कीवर्ड को डाल देंगे। डालने के बाद में आप लोग थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा दोस्तों, आपका जो वेबसाइट है किस तरीके से दिखेगा, जब कोई सर्च करेगा तो ऐसे ही दिखेगा। लेकिन दोस्तों थोड़ा सा इसे हमें क्या करना है, चेंज करना है। आपका जो मेटा डिस्क्रिप्शन है, मेटा डिस्क्रिप्शन नहीं आ रहा है, तो इसके लिए दोस्तों जो अपना कंटेंट होता है, यदि आप लोग वहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं अपने हिसाब से, लेकिन मैक्सिमम होता है क्या कि जो अपना कंटेंट होता है, जो लिखे रहते हैं उसके शुरुआत वाला, ध्यान से समझिएगा, शुरुआत वाला जो होता है उसी को आपको करना है क्या कि यहाँ पर कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के पश्चात में उसमें डालना है। कैसे डालना है दोस्तों, थोड़ा सा स्क्रॉल करके मैं उस स्टेप पर आ जाता हूँ जो अभी था। आने के बाद में दोस्तों यहाँ पर दिखाई देगा एक एडिट इमेज, एक मिनट और।
किधर है, एक मिनट मैं आपको बताता हूँ, थोड़ा सा स्क्रॉल करके जाता हूँ। हाँ, यहाँ पर दोस्तों दोस्तों दिखाई देगा एडिट स्निपेट, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा एडिट स्निपेट दिखाई दे रहा है। एक मिनट, बार बार मैं आ, अलग जगह क्लिक कर दे रहा हूँ जिस कारण से वह रिडायरेक्ट हमें कहीं और कर दे रहा है। हाँ, यहाँ पर एडिट स्निपेट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे, क्लिक करने के पश्चात में यहाँ पर दो जो डिस्क्रिप्शन दिखाई दे रहा है, यानी यहाँ पर इसी पर आपको करना है क्या, क्लिक। क्लिक करके इसे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद में आप जो भी गूगल पर कोई भी बंदा सर्च करेगा तो आपको कैसे दिखाई देगा, वर्डप्रेस पर ब्लॉग कैसे बनाए। और यहाँ पर आपको जो मेटा डिस्क्रिप्शन मैंने बताया नहीं था, जो नीचे होता है सर्च करने पर कोई भी चीज़ जो नीचे आता है तो ये वाला चीज़ यहाँ पर शो होने लगेगा। वो कहाँ से शो होगा, कौन सा चीज़ कौन सा चीज़ शो होगा, तो यहाँ पर जो डाले रहेंगे वही शो होगा। और यहाँ पर जो यूआरएल है दोस्तों, इसका यूआरएल को भी बदल सकते हैं। तो यानी यहाँ पर यूआरएल को मैं बना दे बना देता हूँ। एक मिनट, इसी को कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के पश्चात यहाँ पर परमा लिंक है, इसी परमा लिंक को हटा देंगे, यहाँ पर डाल देंगे। हालांकि दोस्तों जब भी परमा लिंक बनाइएगा इसे इंग्लिश में लिखिएगा, यानी इंग्लिश में लिखेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि कुछ प्रॉब्लम होती है मैं आके आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पर डालेंगे, डालने के पश्चात में दोस्तों यहाँ पर जो ऊपर कट का बटन दिखाई दे रहा है, कट वाले पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको करना क्या पड़ेगा कि यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है पब्लिश वाला, पब्लिश वाले बटन पर आप लोग क्लिक करेंगे। तो इस तरीके से दोस्तों आपकी पूरी की पूरी वेबसाइट बन गई। एक आर्टिकल मैंने लिख कर बता दिया कि कैसे आपको आर्टिकल लिखना है, सब कुछ मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बता दिया है। लेकिन दोस्तों अभी भी मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप लोग एक कीवर्ड research को अच्छे तरीके से करना है, किस तरीके से पुनः फिर से ये एसईओ फ्रेंडली आर्टिकल लिखना है, वो आपको मैं आगे वाले वीडियोस में बताऊँगा। हालाँकि दोस्तों मैंने यहाँ पर आपको एक बेसिक आइडिया दे दिया कि आप लोग इस तरीके से मोबाइल से आप लोग बहुत ही आसानी से blogging को कर सकते हैं। दोस्तों मैंने भी जब शुरुआत की थी मोबाइल से ही की थी, फिर धीरे धीरे जाकर के बाद में शिफ्ट हो गया। तो यहाँ पर मैं दिखाता हूँ कि आपका पोस्ट कैसा दिख रहा है। तो प्रीव्यू चेंज वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका वेबसाइट कैसा दिखेगा, फैक्ट सुबह हम पाएंगे तो यहाँ पर जो दोस्तों दिखाई देगा आपका ऊपर जो दिखाई दे रहेगा फीचर इमेज आ जाएगा। फिर यहाँ पर जो आपका टाइटल आ जाएगा, टाइटल आने के पश्चात जो कंटेंट है कंटेंट आ जाएगा। आप यहाँ पर टेबल ऑफ कंटेंट ये ऑटोमेटिक ऐड हो जाएगा एक प्लगइन के द्वारा, जो कि मैंने प्लगइन को इंस्टॉल किया था। दोस्तों देख सकते हैं कि आपका कंटेंट कुछ इसी तरीके से यहाँ पर रहेगा। तो यहाँ पर आप लोग पूरा पूरा अच्छे तरीके से देख सकते हैं। जब भी कोई भी, भी आपके वेबसाइट पर विजिट करेगा, जैसे एजुकेशन वाले सेक्शन पर जाएगा तो आपको एजुकेशन वाले पर दिखाई देगा, और ऐसे क्लिक करेगा एंटरटेनमेंट वाले पर तो एंटरटेनमेंट पर अभी कोई भी मैंने पोस्ट नहीं डाली है, और न्यूज़ वाले पर भी कोई पोस्ट नहीं डाली। सिर्फ अभी मैंने कौन सी कैटेगरी पर डाला है, एजुकेशन एजुकेशन वाली कैटेगरी पर डाला है, जिसका अर्थ एजुकेशन वाले पर अभी एक ही पोस्ट आ रही है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस पोस्ट को अच्छे तरीके से आप लोग ऐसे ही करके आपको आर्टिकल को लिखना है और एक अच्छी वेबसाइट को डेवलप करना है। यदि दोस्तों आपको कहीं पर भी कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो हमें comment बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा, या तो हमसे संपर्क कर लीजिएगा ऑनलाइन या ऑफलाइन कहीं से भी, मतलब ऑनलाइन मतलब कि आप हमें व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं, कहीं पर भी मुझे से संपर्क कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी हंड्रेड परसेंट हेल्प करूँगा।
लेकिन दोस्तों जाते जाते मैं बता देता हूँ कि जो लोग नए आए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। फिर मैं आपको एक बार एडसेंस दिखाता हूँ। मैं एक बार रिफ्रेश कर चुका था जब वीडियो शुरुआत किया था, तो उसमें कितने से शायद पच्चीस या छब्बीस डॉलर थे। मैं एक बार रिफ्रेश करता हूँ, एक बार मैंने बीच में रिफ्रेश कर लिया था, तो अभी देखेंगे इकतीस डॉलर हो चुका है। अभी रिफ्रेश करने के पश्चात देखेंगे चौंतीस डॉलर हो चुका है। यानी दोस्तों मोटिवेशन के लिए मैं दिखाता हूँ कि आप भी ऐसे करेंगे यार तो होगा यार, बस कुछ भी करते रहेंगे आपका डॉलर यहाँ पर रिफ्रेश होता रहेगा और बनता रहेगा। देख सकते हैं कि आप भी कर सकते हैं यार, जो, जो कि मैंने अभी एक आधी घंटा एक घंटा के अंदर भर में आप ही दे, देखे थे पच्चीस से कितना हो गया चौंतीस, यानी नौ डॉलर यानी सात आठ सौ हो गया। तो करीब में आपका हर घंटे में छः सौ सात सौ आठ सौ नौ सौ हज़ार दो हज़ार ऐसे बनता रहेगा। तो आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं है, बस आप मन लगाकर काम करिएगा। जो भी प्रॉब्लम आएगी अपने भाई से पूछते रहिएगा, मैं आपकी पूरी हेल्प करता रहूँगा। और यहाँ पर आप लोग सब कुछ देख ही सकते हैं। मैंने अभी आपको डाटा तो दिखाया था, लेकिन एक मोटिवेशन के लिए फिर से दिखा दे रहा हूँ कि आप मोटिवेट रहिएगा, हमेशा काम करते रहेंगे तभी आपको सक्सेस मिलेगी। और जहाँ भी प्रॉब्लम आएगी, प्रॉब्लम तो हर किसी को आती है। अभी ये वेबसाइट मैंने बनाया, बताया कि किस तरीके से आपको बनाना है, इसमें भी आपको बहुत प्रॉब्लम आएगी, बहुत प्रॉब्लम आएगी, मेरी को बहुत ही अच्छे तरीके से मालूम है, लेकिन उस प्रॉब्लम से आप लोग लड़ना सीखिएगा, आप एक दिन ज़रूर से ज़रूर सक्सेस हो जाएंगे। और कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो अपने छोटे भाई यानी मुझसे आप लोग संपर्क जरूर करिएगा, मैं आपकी हेल्प करूंगा। लेकिन दोस्तों आप लोग Blog बनाइएगा, वेबसाइट बनाइएगा, काम अच्छे तरीके से करते रहेंगे तभी एक दिन सक्सेस हो जाएंगे। ऐसे आप लोग सक्सेस नहीं हो सकते हैं।